हेलो फ्रेंड्स, कैसा सब लोग? तो फ्रेंड्स आज आपके ईवीएस यानी पर्यावरण अध्ययन की क्लास नंबर फर्स्ट। ईवीएस जो आपके एग्जाम में आता है तीस नंबर का आता है, पंद्रह में आपका कंटेंट आता है जो मोस्टली आपका एनसीईआरटी से आता है, बट दो तीन क्वेश्चन अब एग्जामिनर नए पूछने लग गया, हालांकि आसानी होते हैं, वो आपके साइंस से ले लेता है, ज्योग्राफी से ले लेता है, वरना ज़्यादातर जो आपका एग्जाम में कंटेंट आता है ना वो आपका एनसीईआरटी की किताबों में से आता है। बाकी के पंद्रह नंबर में आपकी पैडागोजी आती है, ठीक है। तो आज क्या आपकी क्लास नंबर फर्स्ट है, किस तरीके के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, कहाँ कहाँ से एनसीईआरटी के क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है, वो सभी चीजें मैं एक एक करके आपको बताने वाला हूँ। और मानकर चलिए हर क्लास से आपको कई नंबर आपके एग्जाम में देखने को भी मिलेंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर शुरू कर लेते हैं आपकी एनसीईआरटी आधारित पर्यावरण अध्ययन की क्लास नंबर फर्स्ट, ठीक है। थोड़ा सा लेट हो गया भाई, ठीक है, थोड़ा सा किसी काम में लगा हुआ था। तो उसके साथ में आप लोग जितने भी स्टूडेंट आए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इससे पहले मैंने आपके लिए सीडीपी की क्लास शुरू की है, हिंदी की भी शुरू की है, क्लास एक एक इन की दोनों की डल गई है, ठीक है। आज आपकी ईवीएस की क्लास फर्स्ट है, अगर आप लोगों ने दोनों क्लास नहीं देखी तो इनको जाकर आप लोग देख लेना, ठीक है। जो लोग अभी भी डेली मतलब बैच ले रहे हैं यहाँ पर, और क्योंकि आपको पता है तीस तारीख तक आपका ये डिस्काउंट भी है, तो तीस तारीख बस अब आपकी लास्ट बची है, उसके बाद वो नया खत्म हो जाएगा जो भी इसके अंदर आपको डिस्काउंट मिल रहा है। तो आप लोग मेरी APPLICATION SACHIN ACADEMY ऑफिशियल पर जाकर ये बैच ले सकते हो, जिसके अंदर आपको एनसीईआरटी भी मिलती है, चाहे आपका ईवीएस हो, चाहे आपके बाकी के अदर सब्जेक्ट भी हो। उसके अलावा आपके अलग अलग सब्जेक्ट के टीचर आपको पढ़ाते हुए मिलेंगे। सीडीपी पेपर वन पेपर टू की मैं इसके अंदर यहाँ पर आपको पढ़ाता हूँ, और जिसके अंदर मुझे ऐसा लग रहा है इस बार शायद रिकॉर्ड बनना है, इतने बच्चे पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर शुरुआत कर लेते हैं, हम आपके ईवीएस यानी पर्यावरण अध्ययन की क्लास शुरू करते हैं। उसी के अंदर आपको जो आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन होते हैं, मॉक टेस्ट होते हैं, वो सब उसके अंदर आपको मिल जाएंगे, ठीक है। फिर आप लोगों को CTET पे एक रुपया भी खर्च करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक। चलिए क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर आ गया, साथ के साथ आप भी आंसर देने की कोशिश करना और देखना लास्ट के अंदर आपका कितना स्कोर आया, इनको पोल दे दे भाई साथ के साथ, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं, ठीक है जी। गुड इवनिंग, जय हो, मैं ठीक हूँ, I hope आप लोग सब ठीक होंगे, ठीक है। तो चलिए क्लास की शुरुआत कर लेते हैं। ये किसने लिखा है भाई? जय हो राहुल पटेल। <laughs> चलो भाई, पहला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया। पहला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सा डिजाइन सौराष्ट्र गुजरात में रंगोली और कढ़ाई के लिए प्रयोग किया जाता है। सौराष्ट्र गुजरात के साथ में यहां पर लिखिए आप लोग दक्षिण भारत, यानी कि साउथ जो इंडिया होता है दक्षिण भारत, ठीक है, उसमें ये यहां पर यूज किया जाता है। बेसिकली आपके एनसीईआरटी जो आपकी क्लास फिफ्थ है, तो क्लास फिफ्थ की आपकी जो एनसीईआरटी की किताब है, उस एनसीईआरटी की किताब में आपका एक चैप्टर है, चैप्टर नंबर दो। उस चैप्टर नंबर दो का नाम है मैं हूं आर्यनाथ, मतलब चैप्टर का नाम है, ठीक है। कभी मुझे सोचो मैं हूं आर्यनाथ, ठीक है, ये आपका चैप्टर है। अब देखिए, जब आप लोग मान लीजिए आपके पास एनसीईआरटी होगी, चैप्टर को खोलोगे तो चैप्टर के फर्स्ट पेज पर ही आपको एक प्रकार का डिजाइन बना मिलेगा, मतलब ये कढ़ाई सी बनी हुई मिलेगी, ठीक है, ऐसी नहीं मिलेगी, नाग टाइप आपको कढ़ाई देखने को मिलेगी। ये CTET के एग्जाम में जब पेपर आपके ऑनलाइन हुए थे मल्टीपल शिफ्ट के अंदर, तो एग्जामिनर को कुछ ना कुछ देना था, तो उसने क्या काम करा, एक ये वाला क्वेश्चन पहली बार मतलब CTET के अंदर पूछा गया था, ठीक है। तो ये जो आपका चैप्टर है मैं हूं आर्यनाथ, ये बेसिकली जो कहानी है वो है आपके सांपों की कहानी है, ठीक है। किसकी कहानी है? ये कहानी आपके सांपों के बारे में कहानी है, ठीक है। सांपों को जो लोग पालते हैं उनको क्या बोलते हैं? उनको बोलते हैं कालबेलिया बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कालबेलिया बोलते हैं। ये लोग सांपों से बहुत प्यार करते हैं, अपने बच्चे की तरह प्यार करते हैं। शादी ब्याह पर मतलब अपनी लड़की को सांप देते हैं। अगर आप लोगों को मतलब इस तरीके से कुछ दहेज की प्रथा खत्म करनी है तो आप लोग भी किसी से सांप ले सकते हो, ठीक है, कि पिता पिताजी आप अपनी लड़की की शादी में दहेज मत देना, सांप दे देगा, उससे काम चला लूंगा। आजकल तो बहुत से लोग पेड़ भी देते हैं ना, ठीक है, तो आप एक सांप ले लेना। <laughs> तो सांपों के बारे में कहानी है, जो कालबेलिया लोग वहां के लोग होते हैं अपने बच्चे की तरह पालते हैं। इसी से जुड़ा एक और क्वेश्चन आ जाता है कि जो सांप होते हैं ना, सांपों का यहाँ पर शिकार किया जाता है। ये क्वेश्चन CTET के एग्जाम में पूछा जा चुका है, आई थिंक दो बार आ चुका है ये। तो सांपों का जो शिकार किया जाता है किसके लिए किया जाता है? उनकी जो स्किन होती है, त्वचा होती है, उसके लिए यहाँ पर सांपों का शिकार किया जाता है। अब देखो सांपों को अपने बच्चे की तरह पालते हैं, ठीक है। अब अगर कोई इनके बच्चों को मारेगा कितना बुरा होगा, तो इसलिए जो गवर्नमेंट है, सरकार है, हमारे देश की जो सरकार है, उसने बैन लगा दिया यानी प्रतिबंध कर दिया है कि कोई भी इनका सांपों का शिकार नहीं करे। और सांपों का शिकार कौन करता है? एक ही शिकारी है जो सबका शिकार करता है, चाहे सांप हो, हाथी हो, चाहे एक सींग वाला गैंडा हो, उसका नाम क्या है? उसका नाम है मनुष्य, यानी हम और आप, ठीक है। तो ये बात आपके सांपों के बारे में। अब इसी के अंदर कुछ और बात आपको दी हुई है कि हमारे देश में चार प्रकार के जहरीले सांप पाए जाते हैं। कितने कितने सांप पाए जाते हैं? चार प्रकार के जहरीले सांप पाए जाते हैं, जिनका नाम क्या है? जिनका नाम आपका नाग, करेत, उसके अलावा आपका दुबैया और उसके अलावा आपका अफाई, ठीक है। तो ये हमारे देश में चार प्रकार के जहरीले सांप पाए जाते हैं जिनके खा जिनके डसने से मौत हो जाती है। अब एक और क्वेश्चन इससे निकलता है कि जो सांप को जो जहर होता है, ठीक है, तो जहरीले दांत होते हैं, तो जहरीले दांतों की संख्या कितनी होती है? तो अगर मैं इसके जहरीले दांतों की संख्या बताऊं तो इसके जहरीले दांतों की संख्या होती है दो संख्या होती है। ये अपने दो दांत होते हैं, इससे उस दो दांत से ये खा जाता है और खाने के बाद वो जो है जहर शरीर के अंदर यहाँ पर आपका चला जाता है। आपको ध्यान रखनी है कि जो सांप होता है, जो सांप होता है वो क्या काम करता है? वो निगल जाता है, उसका जो शिकार होता है उसको निगल जाता है, खाता नहीं है, ठीक है। कभी हम लोग जैसे रोटी सब्जी खाते हैं ऐसे नहीं खाते, निगल जाता है जो सांप होता है, ठीक है। ये बात आप लोग समझे सांप के बारे में। उसके अलावा एक बात और देखनी है कि जो सांप होते हैं ना, ठीक है, जो यहां पर सांप होते हैं, तो सांप जो जहर हमारे शरीर के अंदर छोड़ता है उसी से आपकी सांप की जो बचाव की जो दवाई होती है, जो सीरम होता है, वो तैयार की जाती है। मतलब सांप के जहर से ही इसकी दवाई यानी कि जो आपकी सीरम होती है वो यहाँ पर तैयार की जाती है, ठीक है। और आसपास के जो कम्युनिटी सेंटर है वहां पर आपकी उपलब्ध हो जाती है, ठीक है। तो ये सांपों के बारे में आप लोग जान गए। उसके अलावा आपको एक बात ध्यान रखनी है कि जो सांप होते हैं तो सांप के कभी कान नहीं होते, ठीक है। सांप के क्या नहीं होते, कान नहीं होते। अब क्या हो गया सर, फिल्मों के अंदर तो खूब दिखाया जाता है, अमरीश पुरी बीन बजाता है और वहां पर वो आती है श्रीदेवी, ठीक है, अब तो मतलब वो एक्सपायर हो गई है। और उसके अलावा जैकी श्रॉफ गाना गाता है, बीन बजाता जा बीन बजाता जा, और बीन बजते सारे सांप आ जाते हैं, श्रीदेवी भी नाचने लग जाती थी। तो जब कान नहीं है तो उनको कैसे पता चलता है? तो देखो सांप के कान नहीं है, ठीक है। ये जो लोग आपको आ, जैसे ये बीन बजाते हैं, इनका भी एक क्वेश्चन आता है कि जो कालबेलिया लोग होते हैं तो इनका कौन कौन से यंत्र होता है, बीन होती है और आपका तुम्बा होती है, तुम्बा होती है, ठीक है, बीन होती है, तुम्बा होता है, ढोल होता है और खिजरी रहती है, ठीक है। ये इनके वाद्य यंत्र है जिनको बजाते हैं, ठीक है। जैसे सूखी हुई लौकी से ये बीन को बजा देते हैं। तो ये कानों से नहीं सुनते, कानों नहीं सुनते तो क्या काम करते हैं, ये जो जमीन पर जो कंपन होता है, क्या होता है, जो जमीन पर जो कंपन होता है, ठीक है, तो जो जमीन पर कंपन होता है उस कंपन के प्रति रिस्पॉन्स करते हैं। क्या काम करते हैं, रिस्पॉन्स करते हैं, प्रतिक्रिया करते हैं। उसकी वजह से ये मतलब इनको चीजें पता चलते हैं क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। तो बीन बजाने वाली बातों में मत आया करो, मूवी वाले बहुत बेवकूफ बनाते हैं। अगर आप लोगों को मेरी बात पे यकीन नहीं है ना, तो एक कोई सांप पकड़ लो और सांप पकड़ को चेक कर लेना, उसके मतलब दो कान होते हैं और कान होते हैं या नहीं होते, ठीक है। तो ये सांपों के बारे में पूरी जानकारी थी जो आपके चैप्टर नंबर सेकंड दिया हुआ है, मैं हूं आर्यनाथ के नाम से, जिसके बारे में आपकी ये जानकारी दी हुई है। यहाँ पर क्वेश्चन पूछा था कि सौराष्ट्र, गुजरात और जो आपका साउथ इंडिया है उसमें रंगोली और कढ़ाई के लिए क्या प्रयोग किया जाता है। अब देखो नाग नाग की बात हो रही है तो आपके सेकंड ऑप्शन के अंदर आपको दिखेगा नाग गुम्फन, आपको दिखेगा, क्या दिखेगा, नाग गुम्फन इसके अंदर आपको दिखेगा। तो आंसर आपका सेकंड सही हो जाएगा। अब मूवी के अंदर जो सांप बजेगा क्या कहोगे, ठीक है, और या जो किसी के गांव देहात के अंदर भी आते होंगे बहुत से लोग बीन को लेकर आते होंगे, ठीक है, <laughs> बेवकूफ बनाते हैं आप लोगों को। तो आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड आंसर इसके अंदर ठीक हो जाएगा आपका। अच्छा, इसके अंदर एक डाउट आता है, जैसे बात करें अगर किसानों के मित्र की बात करें, जैसे किसानों का मित्र जो कहा जाता है, तो आप लोगों ने देखा होगा किसानों का मित्र कहा जाता है वो केचुए को कहा जाता है। क्या कहा जाता है, जैसे साइंस की जो एनसीईआरटी की किताब है, तो एनसीईआरटी की किताब के अंदर केचुए को सांप का क्या उसका किसान का मित्र कहा जाता है, ठीक है। केचुआ क्या काम करता है, केचुआ जो जमीन होती है ना उसको उपजाऊ बनाता है। उपजाऊ कैसे बनाता है, केचुआ जमीन के अंदर छेद करता चला जाता है, ठीक है। केचुआ ऐसे इस तरीके से जमीन के अंदर छेद करता जाता है। अब जो जमीन के अंदर छेद होते हैं, इन छेद में से पानी जाता है, इनमें से हवा जाती है। अब जब मिट्टी को जो जमीन होती है उसको पानी भी मिलेगा, हवा मिलेगी, तो वो कैसी बन जाएगी, वो बन जाएगी आपकी उपजाऊ बन जाएगी, ठीक है, यानी फर्टाइल आपकी बन जाएगी, उपजाऊ बन जाएगी। और जो यहाँ पर केचुआ जो अपशिष्ट पदार्थों को खाता है, ठीक है, तो उसके बाद जो खाने के बाद अपना उनको निकालता है तो उससे खाद भी बनती है। तो इसलिए केचुए को किसानों का मित्र कहा जाता है, लेकिन किसानों का एक और मित्र है, और वो किसानों का मित्र कौन है? वो किसानों का मित्र है सांप। सांप को भी किसानों का मित्र कहा जाता है, ठीक है। चूहे हुए आपका खा जाता है। अब मित्रता मत निभाना कि तू तो मेरा मित्र, आजा बैठ जा साथ में गले के ऊपर, ठीक है, पता चला और कुछ काम ही कर दे, ठीक। तो ये जितनी भी चीजें मैंने आपको बताई आपके इस चैप्टर से संबंधित बताई, और आंसर सही हो जाएगा नाग गुम्फन इसके अंदर आपका सही हो जाएगा। बेसिकली आपके ज्यादातर सवाल सांप के इसी से पूछे जाते हैं, ठीक है। तो अब बातों में तो नहीं आओगे वो बीन वाली बातों में, ठीक है, मत आना किसी की बात में। चलिए अगला क्वेश्चन सामने स्क्रीन पर आ गया, ठीक है। मैंने एक क्वेश्चन कंटेंट का लेता हूं, एक क्वेश्चन आपके पैडागोजी से लेता हूं। अब क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर पैडागोजी का है, तो चलिए इसके ऊपर यहां पर नजर डाल लेते हैं, ठीक है। ठीक है भाई, एनआईओएस डीएलएड के ऊपर इस वीडियो के बाद मैं वीडियो बनाऊंगा, ठीक है, वो आप लोग देख लेना, ठीक। अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर है कि प्राथमिक स्तर पर, प्राइमरी लेवल पर निर्माणात्मक आकलन, यहां पर बात हो रही है आपके फॉर्मेटिव असेसमेंट की बात हो रही है। फॉर्मेटिव असेसमेंट कौन सा असेसमेंट होता है? फॉर्मेटिव असेसमेंट वो असेसमेंट होता है जो आपका टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के दौरान चलता है। जैसे अभी हमारा चल रहा है, मैं आपको पढ़ा रहा हूं, आप लोग पढ़ रहे हो, और अभी मैंने आप लोगों से क्वेश्चन पूछा कि सांप के कान होते हैं, तो आप में से कुछ कहोगे जी हाँ होते हैं, मैंने देखे हैं। कोई कहेगा जी हाँ वो बीन बजाते रहते हैं, हमने देखा है। कोई कहेगा सर नहीं सांप के कान नहीं होते, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आप लोगों का असेसमेंट करा, कुछ ने ठीक बताया कुछ ने गलत बताया, तो मुझे फीडबैक यहाँ पर मिल गया कि हाँ भाई बच्चों की कहाँ पर कमी है, कितने लोगों को आता है। तो जब टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के दौरान जो आकलन होता है, जैसे अभी मैंने आपका किया, तो वो आपका फॉर्मेटिव असेसमेंट होता है। अब इसमें जो क्वेश्चन आपको पूछा है वो ये पूछा है कि फॉर्मेटिव असेसमेंट जो होता है वो किसको सम्मिलित करता है, किसको इंक्लूड करता है, वो आपको बताना है। पहला, टीचर को उनके शिक्षण के प्रभाव के संदर्भ में प्रतिपुष्टि यानी फीडबैक देने में। तो यो ये जो मैंने आपको अभी फीडबैक दिया, ठीक है, मान लीजिए आप लोगों ने गलत आंसर दिया सांप के कानों से संबंधित कि सर कभी-कभी तो हम भी बीन बजा लेते थे, तो मैंने कहा भाई तुम बेवकूफ हो, बीन वीन मत बजाया करो, कुछ नहीं होता। तो मैंने आपको फीडबैक दे दिया कि इन चक्करों में मत पड़ना, ठीक है। तो इसलिए फॉर्मेटिव असेसमेंट इसके लिए ठीक होता है, फीडबैक के लिए, प्रतिपुष्टि देने के लिए, ठीक है। कहा गया भाई आपका फीडबैक, ठीक है। उसके अलावा शिक्षण में कमियों को पहचानने में बिल्कुल ठीक बात है। अभी मान लीजिए जो भी आपकी कमी आ रही है तो उस कमी को मैं आपको पहचान रहा हूं और पहचान के फिर उसको दूर भी करता हूं। तो फॉर्मेटिव असेसमेंट इसलिए किया जाता है ताकि टीचर बच्चे की कमियों को पहचान सके और पहचानने के बाद फिर उसको उपचारात्मक शिक्षण यानी रिमीडियल टीचिंग उसको दे सके और उसकी कमियों को दूर कर सके। तो ये भी इसके अंदर इंक्लूड होगा। अगला है मासिक रिपोर्ट कार्ड बनाने के लिए, मंथली रिपोर्ट कार्ड का इससे कोई संबंध नहीं है, ये आपका समेटिव असेसमेंट के हो जाएगा जब आपका टीचिंग लर्निंग प्रोसेस यहाँ पर खत्म हो जाता है, ठीक है। तो इससे संबंधित नहीं है, ये आपका ऑप्शन गलत हो जाएगा। अगला ऑप्शन स्क्रीन पर दिया हुआ है कि विद्यार्थियों के अधिगम अंतराल को ज्ञात करने के लिए, यानी बच्चों के जो लर्निंग गैप्स होते हैं उसको आइडेंटिफाई करने के लिए भी आपका फॉर्मेटिव असेसमेंट किया जाता है। तो भाई यहाँ पर सी को छोड़कर ए बी डी आंसर हो जाएगा। कहां पर A B D? A B D second answer यहां पर आपका सही हो जाएगा। आप लोग किसके साथ जा रहे हो यहाँ पर? आप लोग सेकंड के साथ जा रहे हो, बिल्कुल ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, ये अभी मैंने कराया था हाल ही में सीटेट 20 अगस्त के अंदर ये वाला क्वेश्चन आपका पूछा गया है और जितने ऑप्शन यहां पर दिए हुए इससे पहले भी वो आपके सीटेट के एग्जाम में पूछे जाते रहे हैं। ठीक, देखिए क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर आ गया। यहाँ पर आपके कॉलम वन, कॉलम टू है और मैच द फॉलोइंग इसको आपको करना है। यहाँ पर पहले दिया हुआ है आपके जीरा के बारे में। अब जीरा कैसे होता है, आपके एनसीईआरटी के अंदर कई सारी आपकी कुछ आ, मतलब पजल्स दिए हुए, ठीक है, मतलब आ, वो कहते हैं ना कि जैसे जीरे के बारे में दिया हुआ है या जो आपकी पक्षियां होती है उनके बारे में दिए हुए, तो इस प्रकार की कविताएं, इस प्रकार की मतलब पहेलियां दी हुई है। उन पहेलियों के माध्यम से फिर आपको समझना पड़ता है ये किस पक्षी के बारे में बात कर रहा है, किस यहाँ पर फल फ्रूट के बारे में बात कर रहा है। ठीक है, जैसे यहाँ पर जीरे के बारे में दिया हुआ है तो एनसीईआरटी के अंदर जीरे के अंदर पूरी एक पहेली दी हुई है कि मैं एक छोटा सा काले रंग का दिखता हूँ, भूरा हूँ, घी के साथ मतलब खाया जाता हूँ, कुछ इस प्रकार की इनकी पहेली दी हुई है। तो यहाँ पर आप लोग देखना ऑप्शन के अंदर, जब आप लोग देखोगे कि छोटा परंतु खुशबूदार, तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, छोटा परंतु खुशबूदार, तो ये आपका जीरा हो जाएगा। अगर मैं बात करूं केसर की, तो केसर क्या होता है, केसर कैसा होता है, पीले रंग का होता है। केसर कैसा होता है, पीले रंग का होता है। मिर्च, तो यहाँ पर एक चैप्टर, एक आ, कविता दी हुई है, उस कविता के अंदर दिया हुआ है कि इस इस देश से ये ये चीजें लाई गई। ठीक है, तो उसी के अंदर जो आपकी मिर्च है वो कहां से लाई गई, वो लाई गई साउथ अमेरिका से, दक्षिण अमेरिका से मिर्च लाई गई। बच्ची लौंग, ठीक है, तो लौंग कैसी होती है, लौंग कील की तरह दिखती है। और लौंग से संबंधित एक और क्वेश्चन सीटेट के एग्जाम में पूछा गया था कि अगर किसी को दांतों का दर्द हो, दांत का अगर दर्द हो, तो यहाँ पर लौंग का इस्तेमाल कर सकता है। ठीक है, एक गाना भी तो था लौंग इलायची करके। <laughs> तो यहाँ पर आप लोग देख लेना क्या इसका ऑप्शन बना है, आप लोग किसके साथ जा रहे हो, आप लोग यहाँ पर जा रहे हो सेकंड के साथ। सेकंड कौन सा है, पहले का फोर्थ है, पहले का फोर्थ है, बी का तीसरा है, बी का तीसरा है, सी का सेकंड है, सी का सेकंड है। ठीक है भाई, सेकंड आंसर इसमें आपका सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन करिए। अभी करते हैं भाई अभिकथन, यानी कि आपको अजर्शन यहां पर दे दिया, आपको दिया हुआ है यहां पर कि ईवीएस में क्षेत्र भ्रमण प्रभावी शिक्षण शास्त्रीय रणनीति है। थोड़ा सा इसको समझिए, उसके बाद मैं आपको चीजें बताता हूं। ठीक है, रुक जाओ भाई, ईवीएस की थीम पर भी आऊंगा, मैप पर भी आऊंगा, सभी के ऊपर एक एक करके आऊंगा। पहले बात करते हैं यहां पर फील्ड ट्रिप की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं, फील्ड ट्रिप की यहां पर बात करते हैं, यानी कि क्षेत्र भ्रमण की बात करते हैं। आपके एग्जाम में आना ही आना होता है ये वाला क्वेश्चन जो आपकी पैडागोजी होती है। ठीक है, तो क्षेत्र भ्रमण के बारे में हम लोग यहां पर बात करते हैं। देखिए क्षेत्र भ्रमण फील्ड ट्रिप आपको ध्यान रखना है कि ईवीएस को सिखाने का बहुत इफेक्टिव तरीका माना जाता है। किसको, ईवीएस को सिखाने का बहुत इफेक्टिव यानी कि आपका प्रभावशाली आपका मेथड माना जाता है। ठीक है, बहुत प्रभावशाली मेथड इसको माना जाता है। वो कैसे माना जाता है, देखिए ध्यान से सुनिए। जो छोटा बच्चा होता है ना, छोटे बच्चों को पढ़ाई में कम और खेलकूद में ज्यादा इंटरेस्ट रहता है। इसलिए मैं कहता हूं कि छोटे बच्चों को जितना हो सके एक्टिविटी के माध्यम से सिखाइए, खेलकूद के माध्यम से सिखाइए, ठीक है। अब फील्ड ट्रिप के अंदर क्या होता है, मान लीजिए हम बच्चों को कोई चैप्टर समझा रहे हैं, फॉर एग्जांपल जैसे हमारा सांपों का चल रहा था, तो सांपों के बारे में हम बच्चों को यहाँ पर बता रहे हैं। किसके बारे में बता रहे हैं? सांपों के बारे में बता रहे हैं। अब बच्चे सांपों के बारे में जान भी रहे हैं, दो चार आप में से ऐसे निकल गए जैसे आप लोग कह रहे हो कि नहीं उनके तो कान होते हैं, तो बच्चे भी कहेंगे सर जी उनके कान होते हैं, ठीक है, उनसे वो सुनते हैं, वो, वो गाना भी गाते हैं, ठीक है, इच्छाधारी होते हैं, अपना रूप भी बदल लेते हैं। टीचर ने कहा बड़े खतरनाक है ये तो, रूप बदलने वाले इच्छाधारी नाग नागिन की बात होगी। तो टीचर ने कहा अच्छा ठीक है, इस चैप्टर को मैं आपको समझाता हूँ जो आपका मैं हूँ आर्यनाथ। देखो बगल में क्या है, कुछ सपेरे रहते हैं या बगल में कोई जू है, तो वहां लेकर आपको चलता हूं। तो टीचर ने क्या प्लान करा, टीचर ने प्लान करा आपका फील्ड ट्रिप। यही क्वेश्चन आपके सीटेट के एग्जाम में पूछा गया था कि फील्ड ट्रिप का जो सबसे पहला आपका तरीका होना चाहिए एज ए टीचर, वो होना चाहिए कि टीचर को उसकी प्लानिंग यानी कि योजना बनानी है। सबसे पहले फील्ड ट्रिप ये नहीं कि कुछ भी मन के अंदर आए चलो आज तुम्हें घुमाने ले चलो, फील्ड ट्रिप पर लेकर चलो, प्रिंसिपल वही बांध देगा और ना इतना इफेक्टिव माना जाएगा। तो एज ए टीचर सबसे पहले आपको योजना बनानी पड़ेगी कि अगर मैं क्लास के अंदर कोई चैप्टर पढ़ा रहा हूं तो उससे संबंधित किस चीजों का यूज कर सकता हूं और कहां पर लेकर जा सकता हूं, ठीक है। पता चला उनको जंगलों में ऐसी जगह लेकर चला गया, वहां खुद के भी सांप डस रहे और बेचारे बच-, बच्चों को भी दिक्कत में डाल दिया। तो सबसे पहले प्लानिंग करनी है। तो किसी चिड़ियाघर के अंदर चले गए कि बेटा देखो यार, देखो कितने बड़े सांप है, देखो ये आपका अजगर है, ये देखो आपका कोबरा सांप है, अलग अलग सांप दिखा दिए, ठीक है। तो वहां पर जब टीचर ने योजना बनाई तो बच्चे वहां पर क्या काम कर रहे हैं, बच्चे वहां पर प्रत्यक्ष यानी कि डायरेक्ट उसको ऑब्जर्व कर रहे हैं सांप को और प्रत्यक्ष रूप से सीख रहे हैं। और फिर टीचर क्या काम करता है, टीचर बच्चे जो यहाँ पर चीजें सीख रहे होते हैं उसको ऑब्जर्व करता है और ऑब्जर्व करके अपनी डायरी के अंदर उसको यहाँ पर नोट डाउन करता रहता है। किसके डायरी के अंदर उसको यहाँ पर नोट डाउन करता रहता है जो यहाँ पर टीचर होता है। ध्यान से सुनना, ठीक है। और यही फिर बच्चा क्लासिफिकेशन करता है, वर्गीकरण करता है, जो अभी आपका एक क्वेश्चन आएगा प्रोसेस स्किल का। तो ये इसलिए आपका ईवीएस सिखाने का बड़ा प्रभावशाली इफेक्टिव तरीका माना जाता है, ठीक है। अगर कोई टीचर खतरनाक होगा तो वही एक दो सांप दिखा देगा और दूर से कह देगा देखो इसके मतलब ये कान नहीं है, आप लोग ऐसा मत करना, पता चला कुछ और लेने के देने पड़ जाए। तो आप लोग समझ गए कि ईवीएस को सीखने सिखाने का बड़ा इफेक्टिव तरीका माना जाता है, फील्ड ट्रिप और क्षेत्र भ्रमण माना जाता है। ये जो इसने क्वेश्चन दिया है कि अजरसन दिया है कि ईवीएस में क्षेत्र भ्रमण यानी फील्ड ट्रिप प्रभावी शिक्षण शास्त्रीय रणनीति होती है, बिल्कुल ठीक ही आपकी रणनीति होती है, ठीक है। तो ऐसा टॉपिक पढ़ाना जो आपके एनसीईआरटी के अंदर हो, मन मुताबिक टॉपिक मत पढ़ा देना, पता चले कि आप लोग फील्ड ट्रिप पर ऐसी जगह बच्चों को ले गए, उनके पेरेंट्स आपको तोड़ रहे हैं, ठीक है। अब कारण इसमें दिया है, रीजन इसमें क्या दिया है, फील्ड ट्रिप को इफेक्टिव क्यों माना जाता है। इसने कहा है फील्ड ट्रिप जो होता है, क्षेत्र भ्रमण होता है, वो वस्तुओं, घटनाओं और स्थानों की याददाश्त को बढ़ावा देती है। यार याददाश्त को बढ़ावा नहीं देती, बच्चा यहाँ पर ऑब्जर्व करता है चीजों को, प्रत्यक्ष रूप से यहाँ पर चीजों को सीखता है। तो अभिकथन यहाँ पर ठीक है, लेकिन ये आपको आ, इसके बारे में ठीक नहीं है। स्थानों की याददाश्त, यार याददाश्त को तो बढ़ावा दे देगी ना, मेमोरी को, तो मेमोरी को यहाँ पर आ, थोड़ा बढ़ावा दे देती है। आप लोग किसके साथ जा रहे हो यहाँ पर, आप लोग जा रहे हो बी के साथ जा रहे हो।
बी के साथ बिल्कुल आप लोग सही जा रहे हो, आंसर आपका सही हो जाएगा, याददाश्त को बढ़ावा देती है। अब एक बार बताओ, बचपन के अंदर आप लोग अगर कभी फील्ड ट्रिप के ऊपर गए होंगे तो आपको याददाश्त है कि कौन सी जगह गए थे, कौन सा आपको सांप मिला था, कौन सा जानवर मिला था, तो क्या ये आपकी याददाश्त को बढ़ावा देती है? ठीक है, जो आप लोग सेकंड बता रहे हो कि इसकी सही व्याख्या है, तो क्या इसकी व्याख्या याददाश्त को बढ़ावा देती है? अब आप लोग आए हो अपनी लाइन के ऊपर, फोर्थ आंसर इसका सही हो जाएगा, ये आपका गलत होता है, याददाश्त को बढ़ावा देती है, ये इसने गलत दिया हुआ है, ठीक है, बच्चे को प्रत्यक्ष अनुभव ये कराती है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये जब मेरी पेड क्लास होती है, आई होप आप लोगों में से पेड क्लास वाले बच्चे होंगे, उनको मैं इतना कंफ्यूज करता हूं, इतना कंफ्यूज करता हूं, क्वेश्चन अगर बिल्कुल ठीक भी होगा ना, ठीक है, उनको ऐसा लग रहा होगा बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ठीक है, तो उसको मैं चेंज करवा देता हूँ, ठीक है। <laughs> आप लोगों ने अगर कभी ली होगी तो वो बता देंगे आपको, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा सही मिलान आपको करना है वो आपको बताना है, ठीक है। चलिए पहली बात कर रहे हैं, इस तरफ आपके नेशनल पार्क यानी कि राष्ट्रीय पार्क की बात कर रहे हैं, और इधर आपके राज्य पड़ जाते हैं, तो कौन सा नेशनल पार्क किस राज्य में पड़ता है वो आपको यहां पर बताना है, ठीक है। जी सर मैं तभी से चिल्ला रहा हूं डी डी डी, भाई आपकी आवाज किसने सुनी नहीं ना, ठीक है। अभी आप देखते जाओ, अभी तो हमारी क्लास शुरू हुई है, तुम्हारा कैसा मुर्गा मैं बनाता हूँ, ठीक है, इतना भटकाऊंगा इतना भटकाऊंगा अगर ना पक्के हो गए तो, ठीक है। अब नेशनल पार्क, पहला नेशनल पार्क दे दिया आपका जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क दे दिया। जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क आपका ये आ, टाइगर के लिए यानी जो बाघ होते हैं उनके संरक्षण के लिए बनाया गया आपका ये पहला नेशनल आ, जो आपका ये रिजर्व है, यानी जो आपका जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है, तो ये किस स्टेट का पड़ता है? तो ये आपका उत्तराखंड का पड़ता है। कौन सा? उत्तराखंड का पड़ता है। एक आपकी 1973 के अंदर आप लोग मुझे बताइए 1973 के अंदर बाघों से संबंधित कौन सी योजना चली थी? अगर उस योजना का नाम पता है तो कमेंट बॉक्स में बताइए। इसी से जुड़ा एक और क्वेश्चन आपके सीटेट के एग्जाम में पूछा गया था। वैसे तो बाघों के ऊपर आता है क्वेश्चन कि जो बाघ होती है ना, बाघ अपनी जो मूछों की जो कंपन होती है उससे पता लगा लेता है कि शिकार है क्या है। वो क्वेश्चन एक बार मैं आपको कराऊंगा तो सारी बाघों की टाइगर की डिटेल उसके अंदर आ जाएगी। लेकिन सीबीएसई वालों ने एक बड़ा मजेदार क्वेश्चन दिया जिसका दूर दूर तक मतलब नहीं था, हालांकि ऑनलाइन में था, कि बताइए पिछले बारह सालों में जो टाइगर्स होते हैं उनकी संख्या कितने गुना हो गई। तो पिछले बारह सालों में टाइगर्स की संख्या दो गुना हो गई। अब एग्जैक्ट आंकड़े मत लगाना, क्या पता कोई मर गया हो या कोई नया आ गया हो, ठीक है। तो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क आपका कहां पड़ता है? उत्तराखंड के अंदर पड़ता है। अगर मैं बात करूं आपके काजीरंगा नेशनल पार्क की, जो फेमस है आपका एक सींग वाले गैंडे के लिए, किसके लिए? जो फेमस आपका एक सींग वाला गैंडा, कौन सा? एक सींग वाले गैंडे के लिए जो आपका फेमस है। और बेचारे इसी एक सींग की वजह से इसका क्या किया जाता है? इसी एक सींग की वजह से इसका शिकार किया जाता है। तो काजीरंगा नेशनल पार्क पड़ता है आपका असम के अंदर, काजीरंगा नेशनल पार्क पड़ता है। देखिए मैंने आपको एक चीज बताता हूँ, साउथ अफ्रीका की तरफ मतलब काफी देश है मतलब जो इस चीज को चाहते कि भाई ये चीज इंप्लीमेंट हो, वहां की सरकार करे। जैसे एक सींग वाला गैंडा है ना, तो वहां की सरकार क्या कह रही है कि भाई जो ये इसका एक सींग है तो क्यों ना हम इस एक सींग को काट दे। अगर हम, हमने एक सींग इसका काट दिया तो इसका फिर शिकार ही नहीं होगा। तो क्या ये चीज ठीक है? कमेंट बॉक्स में बताओ। अगर मान लीजिए जो एक सींग वाला गैंडा है उसका वो आगे का सींग काट दिया जिसके लिए इसका शिकार होता है, इसको मारते हैं, तो क्या इस सर, उन सरकारों की रणनीति ठीक है या गलत है? ये जरा कमेंट बॉक्स में आप लोग मुझे बताइए, ठीक है। अगला है रणथंभौर नेशनल पार्क, ये भी जो आपका टाइगर के लिए है, ये आपका राजस्थान का पहला और आपका सबसे बड़ा, कौन सा पहला और जो आपका सबसे बड़ा है वो आपका राजस्थान के अंदर है रणथंभौर नेशनल पार्क। अब बच्चा गिर, गिर आपका बेसिकली जो लायन होते हैं यानी जो शेर होते हैं उसके लिए बनाया आपका गिर, और गिर आपका जी फॉर गिर, जी, जी फॉर गुजरात, ठीक है। इस प्रकार से आपकी मैच द फॉलोइंग यहां पर बन गए, ठीक है। ठीक नहीं है प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व, हाँ प्रोजेक्ट टाइगर जो आप लोग बात कर रहे हो 1973 में टाइगर्स के लिए आपका बनाया गया। आप लोग कह रहे हो सर ये गलत है, ये ठीक है। देखिए अगर प्राकृतिक रूप से देखा जाए, ये जो इसका एक सींग है बेचारा इसी से अपना शिकार करता है, इसी की ये ताकत है और इसी यही ताकत मतलब इसकी छीन लेगी सरकार, तो एक तरीके से गलत है। लेकिन एक बात तो बताओ, अगर ये एक सींग नहीं रहेगा तो बेचारे की जान तो बच जाएगी। <laughs> तो मतलब आप लोग इसका डिसीजन करिए, फैसला लीजिए कि मतलब क्या सही है क्या गलत है। हालांकि दूसरी कंट्री में, हमारी कंट्री में भी नहीं आया, और एक सींग वाला गैंडा ये मतलब विलुप्त होने होती तर होता जा रहा है, आपकी प्रजाति में आ रहा है, ठीक है। असम के अंदर मिलेगा, असम की जो सिटी है वहीं पर आपका आ, ये आपका मिलेगा, ठीक है, काजीरंगा नेशनल पार्क। ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन कि विद्यार्थियों के लिए ईवीएस का जो पाठ्यक्रम है उसमें विषय और जो उपविषय होते हैं, ठीक है, तो उनका चयन किया गया है, किस लिए उनका चयन किया गया है वो आपको बताना है। देखिए अब मैं आपको एक चीज बताता हूं, जरा उसके ऊपर नजर डालिए, ठीक है। कहा है भाई हमारी चीज ये रही, खुलजा सिम सिम हमारी चीज है, ठीक है। अब क्या हो गया सर यही चीज है? हाँ भाई यही चीज है। <laughs> ध्यान से समझना, थोड़ी ईवीएस की पृष्ठभूमि के बारे में आपको बता रहा हूँ। देखिए अगर मैं बात करूं आपके एनसीएफ की बात करूं तो एनसीएफ सबसे पहला आपका 1975 के अंदर आया था, उसके बाद आपका फिर 1988 के अंदर आया था, फिर उसके अलावा आपका 2000 के अंदर आया था, फिर उसके अलावा आपका 2005 वाला आया था जो सबसे ज्यादा आप लोगों के एग्जाम में भी आता है और जहां से ज्यादातर चीजें एग्जाम में देखने को मिलती है। और उसके अलावा जो आपका 2022 वाला है ये अभी आपका ड्राफ्ट इसका तैयार हो रहा है, तो इसे तो अभी छोड़ दो, ठीक है। तो ये आपके एनसीएफ आए थे, ठीक है। 1975 के अंदर जो आपका नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क है, तो 1975 के अंदर जो आपका एनसीएफ आया था, एनसीएफ ने कहा कि जो हम बच्चों को ईवीएस पढ़ाएंगे। अब देखिए ईवीएस आपकी करंट के अंदर किसमें पढ़ाई जाती है? ईवीएस पढ़ाई जाती है आपकी क्लास फर्स्ट के अंदर, क्लास फर्स्ट के अंदर, सेकंड के अंदर और ओ क्या लिख रहा हूं यार मैं भी, ईवीएस पढ़ाई जाती है आपकी क्लास थर्ड के अंदर, फोर्थ के अंदर और फिफ्थ के अंदर पढ़ाई जाती है, ठीक है। इन्हीं के अंदर तो ईवीएस पढ़ाई जाती है। अब क्या हो गया सर, फर्स्ट एंड सेकंड के अंदर क्यों नहीं पढ़ाई जाती? अब देखना ध्यान से, यहां से एक क्वेश्चन डेफिनेटली निकलेगा या दो से तीन भी निकल सकते हैं। 1975 के अंदर जब एनसीएफ आया था, इन्होंने कहा कि हम जो ईवीएस पढ़ाएंगे उसमें प्राकृतिक और सामाजिक वातावरण को पढ़ाएंगे क्लास फर्स्ट के अंदर। ध्यान से सुनते जाना, ठीक है, एक बारी में समझ में आ जाएगा। ये हम लोग पढ़ाएंगे इस चीज को क्लास फर्स्ट के अंदर, ठीक है। और उसके अलावा ओ sorry class first and second, और उसके अलावा जो आपकी क्लास थर्ड से लेके फिफ्थ तक की जो आपकी क्लास रहेगी उसमें हम बच्चों को पढ़ाएंगे सोशल साइंस पढ़ाएंगे और साइंस पढ़ाएंगे। ये बात हुई थी 1975 के अंदर। उसके बाद जब आपका एनसीएफ 1988 आया तो उसमें भी आपकी ये सेम अनुशंसा कर दी गई, ठीक है। उसमें भी कहा हाँ भाई ठीक कह रहे हो आप, फर्स्ट के अंदर आपका ये पढ़ाएंगे और आपके फर्स्ट सेकंड के अंदर थर्ड फोर्थ फिफ्थ के अंदर ये पढ़ाएंगे। लेकिन उसके बाद जब आपका एनसीएफ 2000 के अंदर आया तो 2000 के अंदर एक बात कही गई कि भाई आपको एनसीएफ जो होता है, ओ जो आपका ईवीएस है, उसको अलग अलग सब्जेक्ट मत पढ़ाओ अलग अलग क्लास के अंदर, उसको एक साथ इंटीग्रेटेड तरीके से पढ़ाओ। यानी यहां पर बात हुई कि ईवीएस को इंटीग्रेटेड तरीके से बताना है, यानी कि आपको ईवीएस को एकीकृत तरीके से बताना होता है। एकीकृत तरीका अभी मैं आपको बताता हूं। देखिए अब यहां पर आप लोग देख रहे हो कि क्लास फर्स्ट और सेकंड के अंदर प्राकृतिक वातावरण सामाजिक वातावरण पढ़ाया जा रहा है, क्लास थर्ड फोर्थ फिफ्थ के अंदर सोशल साइंस और साइंस पढ़ाया जा रहा है। लेकिन जब ये आपका, मेरा पेन कहा गया भाई, ये रहा पेन, लेकिन जब यहां आपके इंटीग्रेटेड यानी कि एकीकृत प्रकृति के द्वारा पढ़ने की बात हुई तो एनसीएफ 2000 में इसका मतलब होता है कि यहां पर ईवीएस को सभी सब्जेक्ट को एकीकृत करके पढ़ाइए। थर्ड फोर्थ और फिफ्थ क्लास में, थर्ड फोर्थ और फिफ्थ क्लास में इसमें बच्चों को सोशल साइंस भी पढ़ानी है, इसमें बच्चों को साइंस भी पढ़ानी है, इसमें बच्चों को ईवीएस भी पढ़ानी है, इसमें बच्चों को पेडागोजिकल अप्रोच भी पढ़ानी है। मतलब थर्ड फोर्थ और फिफ्थ क्लास में जितने भी सब्जेक्ट रहेंगे, साइंस हो, सोशल साइंस हो, पेडागोजिकल अप्रोच हो, ईवीएस हो, उन सभी को एक साथ इंटीग्रेट करके हमको यहां पर पढ़ाना है। क्योंकि जो छोटा बच्चा होता है ना, छोटे बच्चे के लिए आपका कोई भी इस तरीके का सिलेबस नहीं दिया हुआ, ठीक है। आपने देखा होगा, यहीं पर लिखता हूं आपको समझ में आ जाएगा, आपके ईवीएस के अंदर कोई सिलेबस नहीं है। आपका ईवीएस है, आपने देखा होगा एनसीईआरटी के अंदर या आपने जो सीबीएसई का जो आपका सिलेबस देखा है, कोई सिलेबस नहीं है आपका कि ये सिलेबस दिया हुआ है। ईवीएस जो होता है आपकी छह थीम पर आधारित होता है। कितनी पर? ईवीएस आपका इन छह थीम पर आधारित होता है। यहां से एक क्वेश्चन डेफिनेटली आपके एग्जाम में आएगा, पेडागोजी में तो आएगा ही आएगा। कौन कौन सी थीम होती है छह? फैमिली एंड फ्रेंड्स, परिवार और मित्र, फूड, वाटर, शेल्टर, ट्रेवल और things we make and do, ठीक है। फैमिली एंड फ्रेंड्स की आपकी सब थीम होती है। कौन कौन सी सब थीम होती है? Relationship, work and play, animals और आपका प्लांट्स। ये आपकी छह थीम पर आधारित आपके ईवीएस को कर दिया गया, क्योंकि जो बच्चा होता है ना, बच्चों को नहीं पता कि कौन सा सब्जेक्ट में क्या पढ़ रहा है, बच्चा सभी को एक साथ देखता है, ठीक है। इसलिए आप लोगों ने देखा होगा कि जो अब आपका ईवीएस का पेपर आ रहा है उसमें दो तीन क्वेश्चन एग्जामिनर साइंस के डाल देता है, दो तीन क्वेश्चन ज्योग्राफी के डाल देता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ईवीएस को इंटीग्रेट करके पढ़ाया जाता है कि स्कूल के अंदर छोटा बच्चा नहीं, ये जो बड़े बागड़ बिल्ले है ये भी इसी चीज को एक साथ में यहाँ पर पढ़ेंगे, ठीक है, इंटीग्रेट करके पढ़ेंगे। दो तीन क्वेश्चन के लिए ये भी तो थोड़ा बहुत साइंस और ज्योग्राफी के बारे में जानेंगे, ठीक है। तो आई होप आप लोग इसके माध्यम से समझोगे। और उसके बाद एनसीएफ जब आपका 2005 आया तो इस चीज को लागू कर दिया गया कि जो आपका ईवीएस है उसको हम इंटीग्रेटेड नेचर के साथ यानी एकीकृत प्रकृति के माध्यम से बच्चों को पढ़ाएंगे सिर्फ क्लास थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ के अंदर। I hope जितनी इसकी पृष्ठभूमि थी ईवीएस के बारे में वो आपको समझ में आ गई होगी, क्यों आपका सिलेबस नहीं दिया जाता, क्यों आपका ईवीएस थीम पर आधारित है, ये चीज मैंने आपको बता दी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जो आपका क्वेश्चन दिया हुआ है, क्वेश्चन के ऊपर आ जाते हैं कि विद्यार्थियों के लिए ईवीएस पाठ्यक्रम में विषयों और सब विषयों का चयन किया गया है, ठीक है। ये क्वेश्चन ही आपका थोड़ा घुमावदार है, ठीक है। अब देखिए किसके लिए किया गया है, साइंस, सोशल साइंस और ईवीएस में मुद्दों का एक सामान्य अंतरपृष्ठ प्रदान करने के लिए, ठीक है, मतलब एक उनको कॉमन इंटरफेस देने के लिए, ऐसी बात नहीं है। दिलचस्प तरीके से ईबीएस बी लिखा है, ईवीएस सीखने के लिए, तो दिलचस्प तरीके से तो हम सीखेंगे ईवीएस एनसीएफ 2005 में इसकी बात कही हुई है। गतिविधि को सरल से जटिल की ओर संचालित करने के लिए, जी नहीं, तत्काल पर्यावरण की बेहतर समझ विकसित करने के लिए, जो करंट के अंदर एनवायरनमेंट है उसकी बेहतर समझ विकसित करने के लिए आंसर आपका फोर्थ यहां पर सही हो जाएगा। बच्चों को पर्यावरण की समझ ही नहीं रहेगी हमारे एनवायरनमेंट में क्या हो रहा है, कौन सी चीजें है, तो फिर कोई भी सीखने की सिखाने की प्रक्रिया का फायदा नहीं होता है। I hope आप लोग इसके बारे में समझ गए होंगे, ठीक है। चलिए बढ़ते हुए आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है कि निम्नलिखित में से कौन से कीट समूह, यहां पर बात हो रही है आपके इंसेक्ट के समूह की बात हो रही है, ठीक है, इंसेक्ट के समूह की बात, ओ इंसेक्ट समूह में रहते हैं, कौन से कीट समूह में रहते हैं यानी ग्रुप में रहते हैं, कौन से इंसेक्ट रहते हैं ग्रुप में, ठीक है, और उन सभी की विशिष्ट भूमिकाएं बटी भी हुई है। अब बताओ किन किन की भूमिकाएं बटी हुई है, ठीक है। तो इंसेक्ट के अलावा हम लोग मनुष्य जो होते हैं, हम लोग भी ग्रुप के अंदर रहते हैं, रहते हैं ना ग्रुप के अंदर। तो ये अगर ये कीट समूह में रहते हैं तो इनको ऐसे कीटों को बोला जाता है सामाजिक कीट। कई बार सीटेट के एग्जाम में क्वेश्चन यही पूछ लिया जाता है कि जो सामाजिक कीट होते हैं कौन कौन से रहते हैं, जो समूह में रहते हैं, जो समाज में एक साथ रहते हैं, ठीक है, वो आपके सामाजिक कीट होते हैं। अब आपको बताना है उन सभी की विशिष्ट भूमिकाएं बटी हुई है। चलो देख लेते हैं किसकी बटी हुई है। अगर मैं बात करूं आपके मधुमक्खी की बात करूं तो मधुमक्खी को क्या कहा जाता है, मधुमक्खी को कहा जाता है आपका एपीकल्चर, मधुमक्खी को कहा जाता है। मधुमक्खी का पालन का होता है, बेसिकली मधुमक्खी पालन के लिए एक गांव फेमस है, उस गांव का नाम है आपका बोचाहा गांव। कौन सा गांव है? ये गांव है आपका बोचाहा गांव, जो पड़ता है आपका बिहार के मुजफ्फरपुर जिले के अंदर। मैं मुजफ्फरपुर के अंदर गया था, मैं सोच रहा था इस गांव के अंदर जाके देखूं, ठीक है। बिहार के मुजफ्फरपुर जिले के अंदर आपका बोचाहा गांव पड़ता है, क्योंकि बोचाहा गांव के अंदर क्या पाए जाते हैं, बोचाहा गांव के अंदर पाए जाते हैं लीची के फूल। किसके? लीची के फूल यहां पर पाए जाते हैं। और लीची के फूल किसको पसंद होते हैं? मधुमक्खियों को लीची के फूल पसंद होते हैं। तो वहां के लोग लीची के फूल होते हैं जो आपके बेसिकली फरवरी के अंदर आपके खुल, खिलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जो बिहार के अंदर या वैसे में जो मधुमक्खी पालन का जो सही समय माना जाता है, जो अभी आपके सीटेट 20 अगस्त के अंदर क्वेश्चन पूछा गया था कि मधुमक्खी पालन का जो सबसे बढ़िया समय माना जाता है वो माना जाता है अक्टूबर से दिसंबर तक का सबसे बढ़िया समय यहाँ पर मधुमक्खी पालन के लिए माना जाता है। यहाँ पर मतलब एनसीईआरटी में दो बॉक्स की कहानी कही हुई है, इस प्रकार का मतलब एक बॉक्स होता है, इसमें मतलब आपका मीठा वीठा रहता है जिसमें मधुमक्खियों को पाला जाता है। तो ये बात होगी आपके मधुमक्खियों के बारे में, और मधुमक्खी भी एक साथ ही रहती है, सामाजिक कीट इसको बोलते हैं, ठीक है। अगर ऐसी बात नहीं है तो आप किसी गुच्छे में हाथ डाल के देखना, आपको इसका आंसर मिल जाएगा, ट्राई कर लेना, ठीक है। अगला यहाँ पर चींटियां दिया हुआ है। देखा, अगर मैं चींटी की बात करूं तो चींटी जो नर चींटी होती है, क्या होती है, यहां पर मैं लिख लेता हूं कि जो आपकी नर चींटी होती है, ठीक है, नर चींटी होती है और जो आपकी मादा चींटी होती है, क्या इन दोनों चींटियों के बीच में अंतर है? अगर इन दोनों चींटियों के बीच में अंतर है तो समझ लो आपको बहुत जबरदस्त नॉलेज है, आप लोग सीटेट का एग्जाम 150 में से 151 का करके लाओगे, ठीक है। <laughs> देखिए अब आपको समझना है कि जो इसके अंदर एक आपकी रानी चींटी होती है, क्या होती है, इसके अंदर होती है एक आपकी रानी चींटी। तो रानी चींटी क्या काम करती है? रानी चींटी काम करती है अंडे देने का काम करती है। उसके अलावा जो यहाँ पर सिपाही चींटी होती है, तो सिपाही चींटी क्या काम करती है? देखभाल का काम करती है और भोजन को ढूंढने का काम करती है। और जो भोजन ढूंढती है तो चींटी क्या काम करती है? अपने पीछे गंध छोड़ती जाती है, ठीक है। आपने देखा होगा सारी चींटी ऐसे एक लाइन से चलती है, ऐसे एक लाइन से चलती है। अगर आप लोगों ने बीच में हाथ लगा लिया या पेन लगा लिया ना, ऐसे लगा लिया, तो यहां से ऊपर से चढ़ती चढ़ती और फिर ऐसे चलती जाएगी, ठीक है। तो I hope आप में से जितने भी स्टूडेंट हो सबने ये वाली हरकत करी होगी कि जो चींटियां लाइन से जा रही है उनकी लाइन तोड़वाने की कोशिश करी होगी। जैसे मैं भी करता था, बीच में हाथ रख दिया, कॉपी रख दी, करिए ना आपने ये वाली हरकत, कुछ ही रख दो लेकिन ये अपने पीछे एक ऐसी गंध छोड़ती जाती है जिससे ये पीछे पीछे एक दूसरे के यहाँ पर चलती जाती है, ठीक है। तो चींटी की मकड़ी की यहाँ पर कोई बात नहीं है, तो पहला ऑप्शन गलत है। ततैया, बिल्कुल ततैया आपके कीट समूह में रहते हैं, सामाजिक आपका समूह माना जाता है। ततैया पीले से रंग के होते हैं। भाई बचपन में मेरा यहाँ खाया था, और ततैया ने जब बचपन में यहाँ खाया था ना, मैं मतलब उस टाइम गाँव में गया था, तो इतनी मोटी आंख हो गई थी मेरी <laughs> ऐसे सूझ कर, ठीक है। तो ततैया होता है, दीमक भी होता है और चींटियां भी होती है। तो आंसर आपका सेकंड आंसर यहां पर आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते अब आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आप लोग यहां पर किसके साथ जा रहे हो, सेकंड के साथ जा रहे हो। फॉर्मिक एसिड होता है, बिल्कुल होता है, फॉर्मिक एसिड भी आपने ठीक बताया, ठीक है। चलिए बात करते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन, इसका आंसर आप लोग यहां पर दीजिए, ठीक है। ठीक ठीक ठीक, हाँ ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है कि एक ईवीएस का जो टीचर है वो समूह कार्य के दौरान सहयोग के लिए आकलन के लिए एक सहकर्मी आकलन, यहां पर बात हो रही है पीयर असेसमेंट की बात होती है, जो हम लोग आपस में स्कूल में दोस्त यार आपस में एक दूसरे का आकलन करते थे कि भाई तू मेरे से कुछ पूछ और फिर मैं उसका आंसर दूंगा, ठीक है। यहां पर टीचर पनिशमेंट भी दिलवा देता था, अगर कोई नहीं माने तो थप्पड़ मारना, ठीक है। तो जैसे हम लोग किसी से पूछते थे तो इतने घुमा के थप्पड़ मारते थे ताकि अगले वाले की हिम्मत ना बढ़े। फिर कंपटीशन भी होता था, वो भी कभी कभी मारते थे, ठीक है। तो पीयर असेसमेंट हमारा तो ऐसे ही चलता था स्कूल के अंदर <laughs> आई होप आप लोगों ने भी ऐसे ही करा होगा, ठीक है।
तो पीयर असेसमेंट के लिए रूब्रिक्स तैयार करता है। रूब्रिक्स मतलब मतलब एक स्कोरिंग आपकी गाइडलाइन होती है, स्कोरिंग की मार्गदर्शिका होती है, इसका यूज किया जाता है आपके आकलन के लिए, इसका यूज किया जाता है कि जो बच्चों की परफॉर्मेंस है, व्यवहार है, वो किस प्रकार से कर रहा है, ठीक है। तो निम्नलिखित में से कौन सा आयाम सहयोग का हिस्सा नहीं होना चाहिए? बताओ कौन सा हिस्सा कोलेबोरेशन का हिस्सा नहीं होना चाहिए। देखिए एक तो होता है कोलेबोरेशन और एक होता है आपका कोऑपरेटिव। ये दो प्रकार की लर्निंग की बात आपके लेव वाइगोत्स्की ने जो आपका सिद्धांत दिया था, सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत, तो सिद्धांत पर आधारित बहुत सी चीजें आपके एजुकेशन के अंदर इंप्लीमेंट हुई है। जैसे पियाजे ने जो चीज दी थी वो हमारे एजुकेशन के अंदर इंप्लीमेंट हुई, करिकुलम के अंदर इंप्लीमेंट होती है। ठीक उसी प्रकार से लर्निंग के बारे में आपके लेव वाइगोत्स्की ने फोकस करा था कोलेबोरेशन और आपकी कोऑपरेटिव लर्निंग के ऊपर, सहयोग की बच्चा आपस में सहयोगात्मक तरीके से सीखते हैं, आपस में ग्रुप बना के सीखते हैं, ठीक है। तो क्योंकि उन्होंने जो सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत दिया था उसमें कहा था कि बच्चा समाज से इंटरेक्ट करके सीखता है, ठीक है। तो जैसा आप लोग कोलैब करके सीखते हैं, मान लीजिए यहाँ पर कोई लड़की गलत आंसर बता देगी तो आठ दस उसके ऊपर टूटेंगे, नहीं रीमा जी आपने गलत बताया, सुनिए जी इसका आंसर ये सही होना चाहिए था, ठीक है। अगर उसने बोल दिया ठीक है भैया, कहेंगे बाहर में गए, कोलैब वोलैब कुछ नहीं करना, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है कोलेबरेटिव और कोऑपरेटिव लर्निंग बहुत अच्छी मानी जाती है। अगर स्कूल का बच्चा हो, आप लोग मत करना, आपकी लर्निंग मुझे पता है क्या होने वाली है। तो आपको बताना कौन सा कोलेबरेटिव लर्निंग का हिस्सा नहीं होगा। क्वेश्चन इसने पूछा कौन सा नहीं होगा, तो भाई कोऑपरेशन तो होगा आपका, ठीक है, पार्टिसिपेशन भी होगा, भागीदारी भी होगी। छोटे बच्चे हम लोग आपस में भागीदारी करते थे जब हम सहयोगात्मक तरीके से सीखते थे, एक दूसरे की हेल्प से सीखते थे, तो आप लोग भी कोऑपरेट करते हो। कोऑपरेट पता है कैसे करा जाता है? सबसे बढ़िया, कभी एक चीज करना, कभी कोई लड़की होगी, मान लीजिए फेसबुक चलाएगी या मान लीजिए यूट्यूब चलाएगी, अगर किसी लड़की ने क्वेश्चन पूछ लिया कि मैं सीटेट के एग्जाम को कैसे पास करना है, तो उस पर 300-400 ऐसे बाढ़ बिल्ले कूद के पड़ेंगे, नहीं सुनिए जी आप ये पढ़िए, सुनिए नहीं आप मेरी बात मानिए मैंने पास करा, आप सचिन सर की वीडियो देखिए, नहीं नहीं एक काम करिए मैं आपको अपनी तरफ से नोट्स दे देता हूँ, हालांकि सचिन सर के नोट्स है मैं आपको दे दूंगा। मतलब अगर एक लड़की ने कमेंट कर दिया तो कम से कम हजारों कमेंट उसके ऊपर टूटेंगे, ठीक है। लेकिन ये तो बात होगी आपके कोलैबोरेटिव लर्निंग कोऑपरेटिव लर्निंग के आपस में कर रहे हैं, एक दूसरे के सहयोग कर रहे हैं। अगर यही कमेंट कोई लड़का कर देगा ना कि भाई मुझे सीटेट का एग्जाम पास करना है, भाई कोई बता दो कैसा तरीका है, उसकी पे कोई कमेंट नहीं आएगा, उसकी पे मजेदार कमेंट आएंगे, भाई आराम से सो जा, भाई क्यों पढ़ रहा है, कुछ काम धंधा कर ले, ठीक है। तो यहाँ पर लड़कियों के पे कोई कमेंट नहीं आता, क्यों, सही बात कह रहा हूँ गलत बात कह रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर भागीदारी जरूरी होती है, और जो भागीदारी ये जो लोंडे लफाड़े होते हैं सारे इन्हीं के ऊपर दिखाते हैं, ठीक है, आपस में अपने जात वालों को नहीं देखते, ठीक है, बेचारा पड़ा रहता है। अगला यहाँ पर लीडरशिप होती है। देखिए जब बात आपके कोलेबरेटिव और कोऑपरेटिव लर्निंग की बात हो रही है, ठीक है, तो भागीदारी होगी क्योंकि बच्चे यहाँ पर ग्रुप में बढ़ जाते हैं, और जब बच्चे यहाँ पर ग्रुप में बढ़ जाते हैं तो आपस में सहयोगात्मक तरीके से सीखते हैं, आगे बढ़ते हैं, तो आपके लीडरशिप की भी भावना आती है, ठीक है। तो ये भी होगा आपका। हदबंदी आपकी नहीं होगी, हदबंदी का मतलब है उनको सीमित करना, तो हम उनको सीमित नहीं कर सकते, तो ये आपका क्या नहीं है, सहयोग का हिस्सा नहीं है, तो आंसर फोर सही हो जाएगा, बाकी तीनों आपके सहयोग के हिस्से बनते हैं, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है।
अध बेइज्जती असल लड़कों की, यही होता है ना, सही बात बता रहा हूं मैं तो, बेइज्जती क्या होगी इसमें, और करने वाले कौन हो? तुम ही निकम्मे लोग हो जो करते हो। <laughs> अपने भाई का साथ नहीं देते कभी भी, ठीक है। अगर कोई लड़का भी फेक प्रोफाइल बना के कमेंट डाल देगा ना, उसके ऊपर भी ऐसे टूटेंगे, ठीक है, क्या छोटा क्या बड़ा ऐसे टूटेंगे, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन सामने स्क्रीन पर आ गया, इसके ऊपर यहाँ पर नजर डालते हैं। <laughs> नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, जो खेजड़ी पेड़ है, कौन सा खेजड़ी? देखिए राजस्थान के अंदर एक गांव का नाम है खेजड़ली गांव, जो राजस्थान के अंदर पड़ता है, और ये एक पेड़ की बात हो रही है जो आपका खेजड़ी पेड़ है, ठीक है। तो खेजड़ी पेड़ के बारे में नीचे दिए गए कथनों पर विचार करें। अभी विचार करते हैं भाई आपका पहला दिया है कि यह पेड़ मुख्यतः रेगिस्तानी क्षेत्रों में पाया जाता है, बिल्कुल ठीक बात है, जैसे मैंने कहा रेगिस्तानी वाले इलाकों में पाया जाता है, तो ये तो इसका ठीक है। इसे बढ़ने के लिए अधिक पानी की जरूरत नहीं होती, बिल्कुल ये भी ठीक है, क्योंकि रेगिस्तानी इलाकों में वैसी पानी कम पाया जाता है तो इसे पानी की ज्यादा जरूरत नहीं होती, ठीक है। जैसे आप लोग कैक्टस वगैरह भी देखोगे तो ये भी राजस्थान की तरफ देखोगे, ठीक है। इसकी छाल दवाई बनाने के काम आती है और इसकी लकड़ी को कीड़ा भी नहीं लगता है, बिल्कुल ठीक है। मेडिसिन के लिए इसका यूज किया जाता है जो आपका ये पेड़ होता है, ठीक है। इसके तने में पानी कलेक्ट होता है जिसे लोग पतीले पाइप द्वारा पीते हैं। जी नहीं, यहां पर बात हो रही है आपके रेगिस्तानी ओक की बात हो रही है। किसके बात हो रही है? ये बात हो रही है आपके रेगिस्तानी ओक की बात हो रही है, जो आपके ऑस्ट्रेलिया के अंदर पाया जाता है। किसके? ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो आपका पाया जाता है। इस पेड़ के जो तना होता है नीचे होता है, ठीक है, तो उसमें क्या काम करता है, वहां के लोग पाइप डालकर पानी वहां से पी लेते हैं। तो ये खेजड़ी पेड़ के बारे में नहीं है, गलत। यह वृक्ष छायादार नहीं है, गलत। यह वृक्ष आपका छायादार होता है, पत्तियां होती है इस पर, जिस पर वहां के जो जानवर होते हैं वो इसको यहां पर खा लेते हैं, ठीक है। तो ये आपके मतलब लास्ट का डी और ई गलत है, ए बी सी का है, A B C, A B C. पहला आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा। आप लोग किसके साथ जा रहे हो? आप लोग भी यहां पर फर्स्ट के साथ जा रहे हो, बिल्कुल ठीक जा रहे हो आप लोग, ठीक है। चलिए अगली ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन आपका ऐसा क्वेश्चन है 99% एग्जाम में हर बार आता है, ठीक है। ये आपके मैप से संबंधित है, ठीक है, जो आपके एनसीईआरटी की किताब है, सबसे लास्ट का जो पेज है उस पर भारत का मैप छपा हुआ है। कैसा मैप छपा हुआ है? ऐसे एक भारत का मैप छपा होगा, तो इसलिए यहाँ पर कोई ना कोई एक क्वेश्चन इससे संबंधित आपके एग्जाम में एग्जामिनर पूछ लेता है। इसको इंडिया के मैप को जरूर अपने फोन के अंदर सेव कर लेना, देख लेना कौन सा राज्य कहां पर पड़ता है, ठीक है। अब इस भाई साहब ने क्या क्वेश्चन दिया है? इसने क्वेश्चन दिया है कि निम्नलिखित में से राज्यों के उस समूह को चुनिए जिनके समुद्र तट बंगाल की खाड़ी पर पड़ते हैं, ठीक है। कभी तो एक तो एग्जामिनर ये पूछेगा कि कोई बंगाल की खाड़ी पर कौन कौन से मतलब आपके राज्य पड़ते हैं, या फिर अरब सागर के नजदीक में कौन सा राज्य पड़ते हैं। एक टाइप का क्वेश्चन तो ये पूछेगा एग्जामिनर। एक टाइप का क्वेश्चन ये पूछेगा कि अगर मान लीजिए राजस्थान से होकर मैं इधर क्या नाम है हरियाणा गया, फिर दिल्ली गया, और उसके बाद में दिल्ली पहुंचने के बाद मेरा डायरेक्शन यहां से दिल्ली से क्या होगा राजस्थान के लिए, ठीक है। तो इस प्रकार का डायरेक्शन का क्वेश्चन आपसे पूछ लेता है। किसका? डायरेक्शन का, यानी कि दिशाओं का क्वेश्चन एग्जामिनर आपसे पूछ लेता है, ठीक है।
किस राज्य के नजदीक कौन सा राज्य है वो पूछ लेता है। जैसे एक बार क्वेश्चन पूछा गया था, आई थिंक मेघालय दिया था या मिजोरम दिया था, एग्जैक्ट मुझे ध्यान नहीं आ रहा, तो पूछ लिया मिजोरम के निकटवर्ती कौन कौन से राज्य है, तो आपको पता होना चाहिए कि कौन कौन से निकटवर्ती राज्य है। अब उसने भाई साहब ने क्वेश्चन हमसे पूछा कि बंगाल की खाड़ी के निकटवर्ती राज्य कौन से, तटवर्ती राज्य कौन से है। तो देखिए एक तो रहा ये आपका तमिलनाडु, ठीक है, ये रहा आपका तमिलनाडु, तमिलनाडु हो गया। एक हो गया आपका आंध्र प्रदेश, ये हो गया कौन सा आपका आंध्र प्रदेश, एक हो गया आपका उड़ीसा हो गया, ठीक है। इन्हीं से काम हो जाएगा मेरे ख्याल से, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और उड़ीसा है कहीं ऑप्शन में, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और आपका उड़ीसा, पहला आंसर सही है जो बंगाल की खाड़ी पर पड़ता है। अगर एग्जामिनर पूछ ले आपसे कि अरब सागर के नजदीक में कौन कौन से है, तो कौन से हो जाएंगे, केरल हो गया यहाँ पर, उसके अलावा यहाँ कर्नाटक हो गया, इस तरीके से ये छोटा सा आप लोग देख रहे हो गोवा हो गया, इस प्रकार से आपका महाराष्ट्र हो गया, मतलब ये सारे आपकी अरब सागर के नजदीक पड़ते हैं। इंडिया के मैप को जरूर देख लेना, ये आपके लिए बड़ा महत्वपूर्ण है। अगर आप लोग खुद एनसीईआरटी पढ़ रहे हो तो सबसे लास्ट वाले पेज पर आपको इंडिया का मैप बना हुआ मिलेगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा सामने आपकी स्क्रीन पर, ठीक। क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है कि क्लास फिफ्थ की क्लास फिफ्थ की जो किताब है, पाठ्य पुस्तक है, उस पर गोलकुंडा किला। देखिए क्लास फिफ्थ के अंदर एक चैप्टर है आपका, जिस चैप्टर का नाम है आपका बोलती इमारतें। क्या चैप्टर का नाम है? उस चैप्टर का नाम है आपका बोलती इमारतें। तो ये पूरा का पूरा एक चैप्टर के ऊपर, एक पेज के ऊपर पूरा का पूरा गोलकुंडा गोलकुंडा किला छपा हुआ है। ये जो आपका गोलकुंडा किला है ये कहां पर है? ये गोलकुंडा किला पड़ता है आपका हैदराबाद में। कहां पर पड़ता है? ये आपका हैदराबाद के अंदर गोलकुंडा किला पड़ता है। किसने बनवाया था? ये बनवाया था आपका कुतुब शाही शासकों ने बनवाया था। किसने बनवाया था? ये बनवाया था आपके कुतुब शाही शासकों ने आपका गोलकुंडा किला बनवाया था, ठीक है। इसके अंदर कितनी बुर्ज रहती है जो साइड में आप लोग खड़ी हुई देखोगे लंबी लंबी सी बुर्ज, तो इसके अंदर आपकी 87 बुर्ज होती है। कितनी होती है? 87 बुर्ज होती है। और यहाँ पर ब्रोंज की बंदूकें बनती थी उस टाइम पर। किसकी? ब्रोंज की बंदूकें उस टाइम पर बनती थी, ठीक है। अरे मैं मात्रा कहाँ लगा रहा हूं, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर औरंगजेब आया था इस पर गोलकुंडा किले पर अटैक करने के लिए, पर उसको गोलकुंडा किले पर अंदर मतलब अटैक करने के लिए कुछ मिला ही नहीं। तो वो क्या काम करा उसने, आठ महीने तक वेट करा, आठ महीने तक उसको कुछ सफलता हासिल नहीं मिली, कहां से घुसूं कहां से अटैक करूं, तो वो वहां से फिर भाग गया, ठीक है। तो ये जितनी भी बातें आपके एनसीईआरटी के अंदर बोलती इमारतों से लिया हुआ चैप्टर है गोलकुंडा किले का, ठीक। अब यहां पर क्वेश्चन दिया है कि मानचित्र छपा है, बिल्कुल मैंने कहा छपा हुआ है, एक पेज के ऊपर पूरा छपा हुआ मिलेगा। यहां पर दिया इस मानचित्र के निचले दाहिने भाग पर एक पैमाना दिया गया है जो इस प्रकार है। पैमाना यहां पर दिया हुआ है कि एक सेंटीमीटर बराबर 110 मीटर। पेज के नीचे सबसे नीचे देखना, दाहिने हाथ पर आपको दिखा हुआ मिलेगा एक सेंटीमीटर बराबर 110 मीटर। मुझे पता है ज्यादातर लोग नहीं देखेंगे, जब सारी चीजें निचोड़ यहां मिल जाता है तो कौन सा देखेगा, ठीक है।
आपको हमेशा ये पैमाना जब भी एग्जाम में क्वेश्चन आएगा न्यूमेरिकल का, एक सेंटीमीटर बराबर 110 मिलेगा। बस जो एग्जामिनर चेंज करता है उसमें क्या चेंज करता है, यदि कोई छात्र इस मानचित्र पर फतेह दरवाजा और इब्राहिम बुर्ज के बीच की दूरी 12.9 सेंटीमीटर मापता है, बस एग्जामिनर आपको एक तो ये संख्या चेंज करके दे देगा और यहाँ पे इन दरवाजों का और बुर्ज का नाम चेंज करके दे देगा, बाकी और कुछ नहीं करेगा। तो पूछेगा इन दोनों स्थानों के बीच की वास्तविक दूरी कितनी होनी चाहिए, वो आपको एग्जामिनर यहां पर पूछ लेगा, ठीक है। देखिए आपको कुछ नहीं करना, मैंने क्या बताया, सिर्फ यहां पर इस नंबर को चेंज करके देगा और कुछ नहीं देगा। दरवाजा वरवाजा कोई भी दे दे एग्जामिनर, अपने घर का भी दरवाजा दे दे, हमें मतलब नहीं है, इस नंबर से हमें मतलब है। 12.9 सेंटीमीटर है, या कुछ भी दे सकता है। तो यहां पर एक सेंटीमीटर बराबर 110 मीटर है। जो भी एग्जामिनर आपको यहां पर नंबर दे, जैसे 12.9 दे दिया, तो 12.9 के आप लोग सीधा इससे मल्टीप्लाई कर देना, 110 से मल्टीप्लाई कर देना, ठीक है। जब आप लोग इससे 110 से मल्टीप्लाई करोगे, ये पॉइंट को तो मैं हटा ही देता हूं, ठीक है, तो क्या आएगा, एक सौ उनतीस आएगा, उसके अलावा एक सौ उनतीस आएगा, तो कितना बचा, नौ, नौ तो ग्यारह का हासिल, एक दो तीन एक चार, एक चार एक नौ, एक चार एक नौ, ये आपका आ गया। और ये आया आपका किसमें, मीटर में, किसमें आया, ये आया आपका मीटर में। अब यहां पर किलोमीटर भी है, मीटर भी है, सेंटीमीटर भी है, किलोमीटर भी है। अगर आप लोग इसको चेंज करोगे तो सबसे जो इफेक्टिव आपका चेंज बनेगा किलोमीटर में। एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, एक किलोमीटर में होते हैं आपके 1000 मीटर होते हैं, ठीक है। कितने होते हैं, 1000 मीटर होते हैं। तो 1419 मीटर में कितने किलोमीटर होंगे, 1419 मीटर में कितने किलोमीटर होंगे, कुछ नहीं, बस यहां पर ये तीन जीरो है, तो यहां पर 1.419 किलोमीटर सेकंड आंसर यहां पर आपका ठीक हो जाएगा। ये रहा आपके सामने गोलकुंडा किला, ठीक है, ठीक है, ठीक ठीक। अब इसमें कुछ नहीं करना, मैंने बता दिया, सिर्फ यहां पर जो भी नंबर आएगा उस नंबर की मल्टीप्लाई आप 110 से कर देना और मीटर किलोमीटर सेंटीमीटर जो भी दिया हो यह आपका आंसर निकल के आ जाएगा। और गोलकुंडा किले के बारे में ये जानकारी मैंने आपको बता दी, ठीक है। एक थोड़ा सा और कर, गर्मी लग रही है इससे, एक पॉइंट करिए बस, ठीक है। चलिए बढ़ते अब आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन जो आपके सामने यहां पर आ गया है, ठीक है, ठीक है भाई। सर मेरी पेड क्लास में कमेंट्स नहीं जाते हैं। <laughs> आरती, पेड क्लास में सभी के कमेंट्स जाते हैं, बट वो आपको दिखते नहीं है एक दूसरे के, ठीक है। और पेड क्लास के अंदर जो कमेंट जाते हैं ना, उनको किसी दिन आप लोगों ने देख लेना कितनी स्पीड से जाते हैं, तो मतलब नजर भी नहीं पड़ेगी उनके ऊपर, ठीक है। वो आप लोगों को नहीं दिखते, लेकिन आपके हमारे पास सभी के आते हैं, तभी तो उसी से हम फीडबैक लेते हैं, ठीक है, चाहे कोई भी आप पेड क्लास में पढ़ते हो किसी से भी। अगला क्वेश्चन सामने स्क्रीन पर है कि रेजी जो है वो चांद के सामने चूड़ी रख लेती है, ठीक है। मान लीजिए ये रहा चांद, ठीक है भाई, ऐसी उल्टा सीधा जो भी है, और यहां पर उसने अपनी चूड़ी रख ली।
तो वो कहती है कि मेरी चूड़ी चांद से भी बड़ी है। वाह, मतलब ये जो चूड़ी है उसने कहा कि मेरी चूड़ी है, ये रही चूड़ी, अरे ये तो बहुत बड़ी हो जाएगी, इसमें तो हाथ भी आने का, ठीक है, इसको छोटा बना देते हैं भाई, चांद को छोटा बना देते हैं, चांद को छोटा बना दिया हमने, ये रहा चांद और ये रही उसकी चूड़ी, इतने में तो हाथ आ जाएगा, आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि चांद चूड़ी में आ रहा है, अब तो आ जाएगा भाई, ये जो यहाँ पर आपका चांद है अब चूड़ी में आ जाएगा। देखो यार रेजी कितनी समझदार है, इसलिए तो कहा जाता है महिलाएं कितनी समझदार होती है, कितनी समझदारी वाली बात रेजी ने करी है, ठीक है। तो वैसे ही बेफालतू में आप लोग इनकी ऊपर ऐसे कमेंट करते हो, ठीक है। अब यहां पर कह रही है वो, उसके कथन में निम्नलिखित प्रक्रियाएं कौन से प्रोसेस किस अनुक्रम में सम्मिलित है, यानी यहां पर जो प्रोसेस दिए हुए वो किस सीक्वेंस में है वो आपको बताना है, ठीक है। तो यहां पर जो रेजी है अब देखते हैं किस सीक्वेंस के अकॉर्डिंग बताना है। देखिए तुलना करना, तर्क करना, अवलोकन करना, निष्कर्ष करना, ये तो चांद हो गया और ये क्या हो गई, ये चूड़ी होगी। अब यहां पर रेजी जो है क्या काम कर रही है, सबसे पहले सामने आपकी स्क्रीन पर ऑप्शन है, बताइए आप लोग किसके साथ जा रहे हो, ए के साथ भी हो, थर्ड के साथ भी हो, ठीक है, ए और थर्ड सभी देखेंगे। पहले देखें वो क्या काम कर रही है, पहले वो यहां पर कर रही है ऑब्जर्वेशन, अवलोकन कर रही है। क्या काम कर रही है, अवलोकन, कि मेरी जो चूड़ी है वो तो चांद से भी बड़ी है, देखो चांद इतना सा है, मेरी चूड़ी कितनी बड़ी है, ठीक है, दस रुपए की चूड़ी लाई हूं और चांद की क्या औकात है इसके सामने, ये बड़ा है, ठीक है। जो ऑब्जर्वेशन कर रही है कौन, टैलेंटेड लड़की रेजी, ठीक है। ऑब्जर्वेशन करने के बाद फिर वो दोनों के बीच में कंपैरिजन कर रही है। जैसे मैंने बताया कंपैरिजन कर दिया कि मेरी चूड़ी बड़ी है चांद से, देखो कितनी बड़ी चूड़ी है, उसके घर वाले कहेंगे हाँ तू बिल्कुल ठीक कह रही है, ठीक है, तेरी काबिलियत पर हम कोई सवाल ही नहीं उठा रहे। तो कंपैरिजन कर दिया। कंपैरिजन करने के बाद फिर वो उन्हें तर्क भी दे रही है, जब तेरे घर वालों ने मान लिया रेजी, सब चीज मान ली, तेरी बात पे वो नहीं ठुकरा रहे, तो तू क्यों तर्क दे रही है, तेरे तर्क हमें दिख तो गए कैसे तर्क है, अपनी चूड़ी चांद से बड़ी कर ली, लेकिन भाई लॉजिक तो दे ही रही है, तर्क तो दे ही रही है। और तर्क में देने के बाद लास्ट में आपकी वो निष्कर्ष पर पहुंच जाती है कि देखो कहा था ना मैंने कि मेरी जो चूड़ी है चांद से बड़ी है। अगर मान लो किसी की वाइफ भी होगी, उसका घरवाला तभी सर मारेगा दीवार में कि हाँ बिल्कुल तेरी बात ये बिल्कुल ठीक है, तूने जो निष्कर्ष निकाला है बिल्कुल ठीक निष्कर्ष निकाला है, तेरी चूड़ी चांद से भी बड़ी है, तू सूरज से भी बड़ी है, तेरी माँ पूरी दुनिया से बड़ी है, तेरा बाप पूरी दुनिया के ब्रह्मांड का राजा, सब तू ठीक कह रही है। तो रेजी की बात को बिल्कुल ठीक मानेगा, क्योंकि जितने भी प्रोसेस यहां पर लग रहे हैं उस सीक्वेंस के अकॉर्डिंग, उसके अकॉर्डिंग रोजी ठीक बैठ रही है। तो पहले पर क्या है आपका ऑब्जर्वेशन, पहले पर क्या है आपका ऑब्जर्वेशन, यानी तीसरा सी, ये सी, बाकी में सी है ही नहीं, तो थर्ड आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते अब आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन, देखिए क्या दिया हुआ है। ये रहा अगला क्वेश्चन। मैंने कहा ना ईवीएस कैसा नेचर होता है, ईवीएस होता है आपका इंटीग्रेटेड नेचर का होता है, एकीकृत प्रकृति का होता है। इसी में आपको सोशल साइंस पढ़ना है, साइंस पढ़ना है, ईवीएस पढ़ना है। उसी के लिए आपका साइंस से रिलेटेड एक क्वेश्चन आपके सामने आ गया, ज्योग्राफी से रिलेटेड एक क्वेश्चन सामने आ गया। तो ये मत कह देना कि ये तो आउट ऑफ सिलेबस आ गया, दो तीन क्वेश्चन एग्जाम में डाल सकता है, बीस अगस्त को भी ऐसे डाल दिए थे।
क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि जिस उपकरण द्वारा, ठीक है, आपको बताना है कि वो कौन सा इंस्ट्रूमेंट है जिसके द्वारा वर्षा का यानी जो आपका बारिश होती है उसका मापन किया जाता है। पहली बात हो रही है आपके हाइग्रोमीटर की बात हो रही है, तो हाइग्रोमीटर जो यूज किया जाता है मेजरमेंट के लिए वो किया जाता है आर्द्रता को मापने के लिए। किसको ये यूज किया जाता है? आर्द्रता यानी कि नमी को मापने के लिए इसका यूज किया जाता है। अगर मैं बात करूं आपका हाइड्रोमीटर की, तो हाइड्रोमीटर का यूज किया जाता है जो आपके लिक्विड की डेंसिटी होती है उसके लिए इसका यूज किया जाता है, ठीक है, लिक्विड की डेंसिटी इसके घनत्व के लिए इसका यहाँ पर यूज किया जाता है। अगर मैं बात करूं rain gauge, rain R for rain, R for बारिश, तो वर्षा का मापन किससे किया जाएगा? रेन गेज से किया जाएगा। वायुमंडलीय दाब के लिए बैरोमीटर हो जाएगा। आंसर आपका थर्ड यहां पर सही हो जाएगा। अब इसके लिए सर क्या पढ़ना? कुछ मत पढ़ना। अगर एग्जामिनर ने मन बना रखा है एक दो उल्टे सीधे क्वेश्चन डालने हैं, उसके लिए अपना ज्यादा समय बर्बाद मत करना। जो चीज एग्जाम में आती आती है उनको आप लोग करना, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन जो यहां पर आपको दिया हुआ है, ठीक है। ठीक है सर, मैं हाउस वाइफ हूँ, क्या मैं पेपर पास कर सकती हूँ? क्यों रिंकू कुमारी, हाउस वाइफ को मना कर रखा है क्या पेपर पास करने से? <laughs> हाउस वाइफ तो पता है क्या काम करती है, वो बेचारी घर का भी काम देखती है, बच्चे भी देखती है। मैंने ऐसा देखा है जो मेरे यहाँ से हाउस वाइफ पास करके जाती है, आप लोग इंटरव्यू देखना तो बहुत सी हाउस वाइफ आपको ऐसी मिलेगी जो इनके 130, 35, 36 तक नंबर आते हैं, ठीक है। वो हाउस वाइफ ही तो रही है, वो भी वो किचन में खाना बना रही है, साथ में मेरी वीडियो चल रही है, वीडियो देखती रहती है, किचन में खाना बनाती रहती है, ईयरफोन लगा लेती है, कान में खाना बना रही होती है, उनके साथ बच्चे भी मेरी वीडियो देखते हैं, ठीक है। तो ये तो कोई दिक्कत नहीं, चाहे हाउस वाइफ हो आप कुछ भी हो, आप पास कर सकते हो तैयारी करोगे तो। क्वेश्चन अगला आपके सामने स्क्रीन पर है कि ईवीएस के शिक्षण अधिगम में छात्र केंद्रित उपागम की निम्नलिखित में से पहचान करिए। यहां पर आपके बात हो रही है स्टूडेंट सेंटर्ड अप्रोच की बात हो रही है, छात्र केंद्रित उपागम की बात हो रही है, यानी जिसके जिसके बारे में आपकी आज के एजुकेशन सिस्टम में बात करी जाती है कि जितनी भी चीजें करनी है बच्चों के अकॉर्डिंग करनी है, बच्चों को भगवान समझकर मानना है, ठीक है, बच्चों की कभी बुराई नहीं करनी, बच्चों को सजा नहीं देनी। अगर CTET 2011 के अंदर ये एक पहली बार ऐसा क्वेश्चन आया था कि अगर कोई बच्चा फेल हो जाता तो समझ लो पूरा सिस्टम फेल हो गया। कितनी बड़ी बात है, अगर बच्चा फेल हो गया पूरा सिस्टम फेल हो गया, टीचर, स्कूल, नीतियां सब फेल हो गई, ठीक है। तो ये आपकी चाइल्ड सेंटर्ड अप्रोच आज की डेट के अंदर चल रही है। तो निम्नलिखित में से आपको इसकी पहचान करनी है कि कौन सी इसकी पहचान है। पहला ऑटोक्रेटिक स्टाइल यानी निरंकुश शैली, जी नहीं। देखिए आप लोगों को आई थिंक कुछ बच्चों ने पढ़ा होगा, शायद पेड़ वालों के अंदर वो पढ़ा होगा। पेरेंटिंग स्टाइल मैंने बताई थी, यानी जो परवरिश होते हैं उसके तरीके बताए थे। तो बेसिकली चार तरीके आपको बताए थे। तो आपको जो निरंकुश शैली होती है, इसमें जो भी बच्चा मान लीजिए कुछ काम करता है, क्रिएटिविटी करता है, उसमें जो घर वाले होते हैं उसके ऊपर करने नहीं देते, ठीक है। वो बच्चा मान लीजिए कहेगा कि मैंने मुझे ये वाला काम करना है, मुझे आईएएस बनना है या मुझे आईपीएस बनना है, अरे तू भाड़ में जा, चल टीचर बन जा, जाके इसकी सचिन की क्लास ले, ठीक है। तो निरंकुश लगा देते हैं। तो हमें बच्चों पर निरंकुश नहीं लगाना, क्यों? क्योंकि यहाँ पर बात हो रही है छात्र केंद्रित उपागम की बात हो रही है।
अनुज्ञात्मक शैली, परमिसिव स्टाइल, देखिए आपका एक परमिसिव आपकी पेरेंटिंग स्टाइल होती है। इसके अंदर आपने ऐसे बच्चे देखे हैं, ऐसे घर वाले देखे हैं, अगर उनके बच्चों को हल्की सी भी खरोच लग जाएगी तो तभी क्या कहेंगे, डॉक्टर के लेके बगलेंगे, अरे मेरे नन्हे मुन्ने के मतलब कितना खून निकल गया, हल्की सी चोट लगने पर ही। इतनी चोट तो बहुत बड़ी चोट लग जाए ना, गांव के बच्चे क्या काम करते हैं, मिट्टी लेकर कर लेते हैं, खत्म मामला हो गया। लेकिन जो परमिसिव स्टाइल के जो आपके पेरेंट्स होते हैं वो बहुत हाई तोबा मचाते हैं, क्या है मेरे बच्चे को क्या हो गया, अपने बच्चों को कुछ भी काम नहीं करने देते ना, उनके बच्चे ऐसे ज्यादा कामयाब होते हैं, ठीक है। तो आपको ऐसी परमिसिव स्टाइल नहीं रखनी, इंटीग्रेटेड अप्रोच के माध्यम से आपको करना है। आज की डेट के अंदर आप लोग ईवीएस को ले लीजिए, मैथमेटिक्स को ले लीजिए, मोस्टली जितने सब्जेक्ट है वो इंटीग्रेटेड अप्रोच के माध्यम से पढ़ाया जा रहा है, सभी को एक साथ इंटीग्रेट एकीकृत करके पढ़ाया जा रहा है। और आपका प्रक्रिया अभिमुख उपागम है, यानी कि आपका प्रोसेस ओरिएंटेड अप्रोच भी होता है, बिल्कुल ठीक बात है। जो आपका इंटीग्रेटेड अप्रोच होता है, तो ये आपका दो बेसिकली अप्रोच है जो आपके सीटेट के एग्जाम में पूछी जाती है। एक होती है आपकी कंसेप्चुअल अप्रोच, एक होती है आपकी कंसेप्चुअल अप्रोच, और दूसरी होती है आपकी प्रोसेस ओरिएंटेड अप्रोच होती है। तो ये दो प्रकार की अप्रोच, कंसेप्चुअल अप्रोच और प्रोसेस ओरिएंटेड अप्रोच आपकी पूछी जाती है, जो आपके इंटीग्रेटेड की टाइप होती है, ठीक है। प्रोसेस अप्रोच के थ्रू बच्चों को हम जब किसी प्रक्रिया के माध्यम से सिखा रहे हैं, और ठीक है, और कंसेप्चुअल अप्रोच मतलब उसको समझा समझा कर हम चीजें सिखा रहे हैं, तो आपके सिर्फ सीडी ठीक हो जाएगा, सीडी ठीक हो जाएगा, आंसर आपका थर्ड सही हो जाएगा। आप लोग किसके साथ जा रहे हो? आप लोग थर्ड के साथ यहाँ पर जा रहे हो, बिल्कुल ठीक आप लोग जा रहे हो, यानी आप लोग अच्छे बच्चे बन गए हो, सही के साथ आप लोग जा रहे हो, ठीक है। अगला क्वेश्चन ये रहा सामने आपकी स्क्रीन पर, जो आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दी गई पहेली को हल करिए। जैसे मैंने कहा था ना, पहेली आपके एग्जाम में पूछी जाती है, जैसे वो जीरे वाली पहेली पूछी गई कि छोटा साहू, काला साहू, भूरा साहू, घी के साथ खाया जाता हो, इस तरीके से, ठीक है। यहां पर दिया हुआ है कि कुहू कुहू आवाज लगाती, मधुर मधुर में गीत सुनाती, सबके मन को हूं मैं बाती, बोलो मैं क्या कहलाती, बोलो मैं क्या कहलाती, बताओ भाई क्या कहलाएगी, बोलो। क्या यहाँ पर मैना की बात हो रही है? देखिए यहाँ पर जो आपका उल्लू होता है, ठीक है, ध्यान से देखो इसको, उल्लू जो आपके उल्लू होता है, तो उल्लू जो होता है वो अपनी गर्दन को मतलब कह सकते हैं लगभग 270 डिग्री तक पीछे तक घुमा सकता है, ठीक है, 270 डिग्री तक पीछे तक मतलब घुमा सकता है, जो इसकी उल्लू की गर्दन होती है, ठीक है। आप लोग घुमा के देख लो, अगर आपकी गर्दन पूरी नहीं घूमती ना तो और टाइट घुमाना, ठीक है, घूम जाएगी, ठीक है। अगर आपने ऐसा काम करा तो समझ लेना आप उल्लू हो। अगर आपकी 270 डिग्री तक आपकी गर्दन घूम गई, यानी ये घूमकर कम से कम यहां तक आ गई, ठीक है। और उल्लू की एक समानता और है, उल्लू की जो आपकी आंखें होती है ना, उल्लू की जो आपकी आंखें होती है, उल्लू की आंखें कैसी होती है? उल्लू की आंखें होती है मनुष्य की तरह होती है, सामने की तरफ होती है उल्लू की आंखें, ठीक है, जैसे मेरी आंखें आपकी आंखें ऐसी तो है, ठीक है। तो ये बारे में उल्लू की विशेषता है। अब उल्लू जो अपनी गर्दन यहां पर लगभग 270 डिग्री तक घुमाता है, लेकिन जो मैना होती है, मैना अपनी जो गर्दन होती है उसको झटके से पीछे घुमाती है। कैसे घुमाती है? मैना उसको झटके से पीछे घुमाती है, ठीक है। तो यहां पर ये तो आवाज नहीं है, कुहू कुहू में आवाज लगाती, ये तो नहीं गाती मैना।
तोता इसके अंदर नहीं होगा, तोते की भी एक पहेली दी हुई है कि ठीक है सिल्वर कलर के पंजे का टाइप करके इस प्रकार की पहेली दी हुई है, ये भी नहीं होगा। फाख्ता नहीं होगा, फाख्ता का जो घोंसला होता है ये किसके अंदर बनाता है, जरा कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दो, ठीक है। यहां पर बात हो रही है आपके कोयल की बात हो रही है, किसकी बात हो रही है, कोयल की बात हो रही है। मधुर गीत में गाती, कुहू कुहू में आवाज लगाती। कोयल का एक मतलब कह सकते हो जैसे चमचा कह सकते हो, जो पक्षी है वो कौन सा होता है, वो होता है आपका कौवा होता है। मैंने भी आपको एक एग्जांपल दिया था कि मान लीजिए कोई लड़की होती है और वो लड़की अगर कोई कमेंट करके कुछ चीज पूछती है तो सारे के सारे लोंडे लफाड़े टूट कर पड़ते हैं कि नहीं इसका ये आंसर होगा जी, ऐसे करिए जी, वैसे करिए जी। ठीक उसी प्रकार से पक्षियों में कोयल पक्षी होती है तो कोयल पक्षी अपना घोंसला नहीं बनाती, तो ये जो लोंडे लफाड़े टाइप है जो आपके कोवे रहते हैं वो कहते हैं कोयल कोई बात नहीं, हम हैं, हम मर गए हैं क्या तेरे लिए, ठीक है, हम बनाएंगे तेरे लिए घोंसला। तो ये कौवा जो होता है कोयल का घोंसला खुद बनाता है, इसके अंडों को भी सेता है कि कोयल तू कुछ काम मत कर, ठीक है। तो कोयल अपना इस तरीके से मतलब यहां पर रहते हैं और कौवा अपना मैन will be man का कंसेप्ट यहां पर निभाता है, ठीक है। तो आंसर किसकी बात हो रही है, आंसर आपके फोर्थ की बात हो रही है। आप लोग किसके जहां साथ जा रहे हो, फोर्थ के साथ आप लोग जा रहे हो, ठीक है। कैक्टस खाली लिखा है, कैक्टस के पौधे के बीच में लिखिए, ठीक है। आगे लिखिए मेहंदी के में, ठीक है, और आगे लिखिए, सही से लिखा करिए अगर पूरा लिख रहे हैं आप लोग, ठीक है। अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर ये रहा, नेक्स्ट क्वेश्चन, इसके ऊपर यहां पर नजर डाल लेते हैं, ठीक है। <laughs> अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, निम्नलिखित तकनीकों में से रेटिंग स्केल। देखिए आकलन का एक तरीका यानी असेसमेंट का एक तरीका माना जाता है रेटिंग स्केल। कौन सा तरीका माना जाता है? यह आकलन का एक तरीका माना जाता है रेटिंग स्केल। तो इस प्रकार से अगर आपको किसी का आकलन करना है, किसी के व्यवहार का आकलन करना है, किसी के प्रोग्रेस का आकलन करना है, तो आप रेटिंग स्केल पर उसको आकलन कर सकते हो। जैसा आप लोगों को मेरा आकलन करना है, ठीक है, आप लोगों को मेरा आकलन करना है, बताओ मैं कैसा पढ़ाता हूं, क्या मैं नॉर्मल पढ़ाता हूं, क्या मैं एवरेज पढ़ाता हूं, या क्या मैं क्या मैं बेस्ट पढ़ाता हूं? नॉर्मल एवरेज वालों को ब्लॉक मार दूं इन्हें, ठीक है। <laughs> चलो ईमानदारी से बताओ क्या क्या पढ़ाता हूँ। नॉर्मल पढ़ाता हूँ, एवरेज पढ़ाता हूँ, बेस्ट पढ़ाता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग मेरा क्या काम कर रहे हो, आप लोग मेरा आकलन करो। तो आप लोग को जो भी लगे, नॉर्मल लगे, एवरेज लगे, बेस्ट लगे, आप लोग बता देना। तो ये क्या होता है, ये आपका रेटिंग स्केल होता है जिस पर आपको रेटिंग दी जाती है कि आपका जो व्यवहार है या जो आपके अचीवमेंट है किस प्रकार की मतलब रही है। क्वेश्चन इसने यहाँ पर पूछा हुआ है कि जो आपका रेटिंग स्केल होता है, रेटिंग स्केल में कौन सी तकनीक का यूज होगा। अब देखिए कौन सी तकनीक का रेटिंग स्केल के अंदर यूज होगा। पहला ऑब्जर्वेशन, अवलोकन बिल्कुल होगा। अब आप लोग ऑब्जर्व करते हो ना कि देखो सचिन सर आ गए, आठ बजे क्लास लेने आते, अच्छा आज ये पढ़ाएंगे, इसको ऐसे पढ़ाएंगे, अच्छा पढ़ा रहे हैं, ठीक है, या बुरा भी कहते हो, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर ऑब्जर्व करते हो। अगर आप मेरा ऑब्जर्व नहीं करोगे, अवलोकन नहीं करोगे, मेरे पिछले रिकॉर्ड को नहीं देखोगे, जो बच्चे पास हुए या जैसे कल बच्चों के गवर्नमेंट जॉब लगी थी, आपने देखा होगा केवीएस का रिजल्ट, तो आपको कैसा पता लगेगा कि मैं एवरेज पढ़ाता हूँ, बेस्ट पढ़ाता हूँ या नॉर्मल पढ़ाता हूँ, ठीक है। तो ऑब्जर्वेशन आपका इसके अंदर आपका तकनीक का यूज होगा, ठीक है। चेकलिस्ट नहीं होगी। चेकलिस्ट क्या होती है? चेकलिस्ट के अंदर सिर्फ जो आंसर होता है वो राइट या रॉन्ग के अंदर आपका देना पड़ता है, ठीक है। जैसा अगर मैं आप लोगों से क्वेश्चन पूछ रहा हूं कि क्या आपके सचिन सर बेस्ट टीचर है, यस या नो, ठीक है, ध्यान रखें इनके ऊपर, फिर से नो वाले के ऊपर, तो आप लोग क्या कहेंगे, यस हमारे टीचर सचिन सर क्या है, बेस्ट टीचर है, तो आपने यस कह दिया, ठीक है। अगर मैं आप लोगों से क्वेश्चन पूछूंगा क्या आप लोग गधे हो या नहीं हो, तो आप लोग क्या कहोगे, यस सर हम यहाँ पर गधे हैं, ठीक है। तो आपने सिर्फ यस या नो के अंदर चेकलिस्ट के अंदर आंसर दिया, बट चेकलिस्ट आपका इसके अंदर यूज नहीं होगी क्योंकि यहां पर आपका खाली राइट और रॉन्ग से पता नहीं चलेगा, रिटर्न क्वेश्चन नहीं होगा। और असाइनमेंट तो जहां पर भी एग्जाम में देखे देखते गलत कर देना, चाहे आपका असाइनमेंट हो होमवर्क हो, इनके माध्यम से नहीं कर सकते। पहले इन्हीं के माध्यम से होता था, जब हम लोग स्कूल के अंदर पढ़ते थे, आप लोग भी पढ़े होंगे, हमारा अगर असेसमेंट करता था टीचर, हमको रिटर्न में क्वेश्चन देता था, जा होमवर्क करके लाइए घर से, और नहीं करके लाया ना तो कभी कभी तो जो स्केल होता है ना उसी को मारता था तड़ातड़ हाथ के ऊपर, ठीक है। तो इस प्रकार से करता था, असाइनमेंट दे देता था। तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर आपका फर्स्ट आंसर सही हो जाएगा। देखो यहाँ पर बुराई कर रहे हो क्या कर रहे हो, यस यस यस, ठीक है, डर गया है <laughs> सारे के सारे यस यस कर रहे हो, सर बेस्ट टीचर हो, ठीक है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देखो सामने आपकी स्क्रीन पर, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके सामने दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है कि नौसेना के जहाज में लीडर द्वारा पूरी परेड में दिए जाने वाले निर्देशों की संख्या कितनी होती है। ये भाई साहब ने जब पेपर ऑनलाइन दिए थे अलग अलग शिफ्ट के अंदर, एग्जामिनर जो होते हैं जो पेपर सेट करते हैं पागल हो गए कि यार क्या बनाए, अलग अलग मल्टीपल शिफ्ट में कहां कहां से इतना क्वेश्चन लाए, पूरी एनसीईआरटी खत्म कर दी, नई वाली एनसीईआरटी खत्म कर दी। जब उनको कुछ भी नहीं मिला, चलो यार कुछ साइंस के ले लेते हैं, कुछ और पूछ लेते हैं, ठीक है, मन गढ़ंत ऐसे ऐसे क्वेश्चन दिए थे। अब ये जो आपका चैप्टर है, एक आपने नाम पढ़ा होगा वहीदा प्रिज्म जी के बारे में पढ़ा होगा, ठीक है, वहीदा प्रिज्म, ठीक। तो वहीदा प्रिज्म जो है आपकी नौसेना में आपकी एक डॉक्टर थी, ठीक है, पहली महिला थी जो आज परेड के अंदर जिन्होंने भाग लिया था। वहीदा प्रिज्म बेसिकली आपकी रहने वाली थी थन्ना मंडी गांव से रहने वाली थी, ठीक है, जो आपके राजौरी जिले में पड़ता है, यानी जे एंड के के अंदर पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये वहीदा प्रिज्म जी रहने, रहने वाली थी, तो पहली महिला थी जो मतलब इस प्रकार का कीर्तिमान बनाया। देखें वहीदा प्रिज्म जी के बारे में बात करें या सुनीता विलियम्स जी के बारे में बात करें, कर्णम मल्लेश्वरी जी के बारे में बात करें, ठीक है, या जितने भी मतलब एनसीईआरटी के अंदर आपकी इस प्रकार की जो हस्तियों के बारे में बात की हुई है, ये सभी जेंडर बायस को खत्म करने के लिए की जाती है। जाके आपके स्कूल के अंदर छोटी बच्ची आती है ना, तो ऐसी ऐसी पर्सनैलिटी से मोटिवेट होकर वो भी सोच सके, जब ये कर सकते तो हम क्यों नहीं कर सकते, ठीक है, इसलिए करी जाती है। तो इसमें दिए जाने वाले जो डायरेक्शन है कितने होते हैं, 36 होते हैं, 24 होते हैं, 16 होते हैं, 8 होते हैं। बताओ सही आंसर किसका होगा, किसके साथ आप लोग जा रहे हो? आप लोग जा रहे हो फर्स्ट के साथ जा रहे हो और sir you are the best teacher कह रहे हो, बिल्कुल ठीक बात है। यहाँ पर आप लोग फर्स्ट के साथ ये 36 डायरेक्शन होते हैं। और जो पीछे परेड होती है, कमांडर, कमांडर होते हैं, उनकी यहाँ पर संख्या कितनी होती है जरा कमेंट बॉक्स में वो भी बता दो, उनकी संख्या कितनी होती है पता लग जाएगा, ठीक है, कितनी संख्या होती है बताओ।
अच्छा कुछ नहीं पता आपको। चार होती है, ठीक है। क्लास कितने बजे होती है? डेली क्लास आपकी 8 पीएम होती है, ठीक है। डेली यूट्यूब पर 8 पीएम क्लास होती है, ठीक है। कोई नया बच्चा आया होगा। <laughs> अगला क्वेश्चन देखते सामने आपकी स्क्रीन पर, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि क्लास फिफ्थ के विद्यार्थियों के लिए वंशानुक्रम यानी कि आनुवांशिकता यानी कि हेरिडिटी की बात हो रही है। हेरिडिटी का क्या मतलब होता है? हेरिडिटी का मतलब होता है वे जीन्स जो हमारी पीढ़ी दर पीढ़ी ट्रांसफर होते रहते हैं, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ट्रांसफर होते रहते हैं, वे जो आपके गुण जो आपके एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ट्रांसफर होते रहते हैं, ठीक है, वो आपके हेरिडिटी होते हैं। जैसे आंखों का रंग, जैसा आपने देखा होगा, मान लीजिए किसी की आंखों का रंग काला है, किसी का आपका भूरा मिल जाएगा, किसी का नीला भी मिल जाएगा, नीला हमारे यहाँ नहीं मिलेगा, तो मान लीजिए नीला मिल जाता है तो पता चला उसकी मम्मी या उसके पापा की आंखें नीली है, ठीक है। मान लीजिए जैसे किसी की हाइट लंबी है, किसी की किसी के दादा की भी हाइट लंबी है, उसके लड़के की भी हाइट लंबी है और उसके पोते की भी हाइट लंबी है, तो कहेंगे ये तो भाई अपने इनके तो खानदान में इसी तरीके से। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो जीन्स है, जो गुण है, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ट्रांसफर होते जा रहे हैं, ठीक है। तो मतलब ये सब जीन्स की वजह से होता है। जैसा आप लोग कहते हो कि भी मेरी नाक तो मेरी मम्मी पर गई है, मेरे जो आंख है वो मेरे पापा पर गई है, मेरे यहाँ पर गड्ढा पड़ता है ऐसे मेरे पापा के भी पड़ता है। ये किसकी वजह से पॉसिबल होता है? ये जीन्स की वजह से पॉसिबल होता है, ठीक है। अब ये आपके जो वंशानुक्रम है, हेरिडिटी है, ये एक अमूर्त प्रत्यय है, एक आपका एब्स्ट्रैक्ट कंसेप्ट है, जो यहाँ पर जीन से एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ट्रांसफर हो रहे हैं। क्या आप इसको देख सकते हो? नहीं देख सकते ना। तो कैसा आपका अमूर्त यानी कि एब्स्ट्रैक्ट कंसेप्ट आपका। एक पर्यावरण अध्ययन की जो शिक्षिका है, क्या नाम है उसका, हीना उसका नाम है, अपने विद्यार्थियों में आनुवांशिकता की समझ पैदा करने के लिए डैश का आयोजन करेगी। बताओ, कंसेप्ट आपके सामने दे दिया हेरिडिटी का। अब हेरिडिटी कैसा कंसेप्ट है? अमूर्त कंसेप्ट है। बताओ सबसे बढ़िया तरीका क्या हो जाएगा? हैंड्स ऑन एक्टिविटीज। देखो हैंड्स ऑन एक्टिविटीज बहुत बढ़िया तरीका माना जाता है बच्चों को सिखाने का, खासकर जो आपके छोटे बच्चे होते हैं, जब बच्चे लर्निंग बाय डूइंग के माध्यम से सीखते हैं, खुद करके सीखते हैं, हैंड्स ऑन एक्टिविटीज के माध्यम से सीखते हैं। बट यहाँ पर कंसेप्ट आपका एब्स्ट्रैक्ट है, अमूर्त है। अगर मूर्त की बात आ जाती ना, बहुत बढ़िया तरीका आपका माना जाता है, ठीक है। तो ये तो आपका होने से रहा। भूमिका निभाना, रोल प्ले, रोल प्ले भी भाई आपका मूर्त के अंदर हो जाएगा। हमें बात करनी है अमूर्त की, ये भी गलत हो जाएगा। अगला आपका अन्वेषणात्मक क्रिया क्रियात्मक क्रियाकलाप, सॉरी, तो ये भी आपका मूर्त के अंदर हो जाएगा। खोजपूर्ण तरीके से जब करेगा, उदाहरणों से विश्लेषण करेंगे। किससे? उदाहरणों से। जैसे मैंने आपको विश्लेषण करा कि भाई जैसे जो हमारे आंखों का रंग होता है, तो आंखों का रंग काला हो गया, पीला हो गया, भूरा हो गया, नीला हो गया, इतने तो नहीं होते, नीला, हरा और काला ये होते हैं ना, ठीक है। तो ये किसकी वजह से होता है? ये हेरिडिटी की वजह से होता है। तो मैंने एग्जाम्पल देकर बता दिया कि मान लीजिए किसी के गाल पर गड्ढा पड़ा हुआ है, उसके मम्मी पापा के भी पड़ता है भाई आपका, एग्जाम्पल देके बता दिया, क्योंकि इसी माध्यम से, एग्जाम्पल के माध्यम से और विश्लेषण करके बता सकते हैं। आंसर आपका फोर्थ यहाँ पर सही हो जाएगा। आप लोग किसके ऊपर गए हो? पापा के ऊपर, मम्मी के ऊपर, या दोनों के ऊपर, या किसी के ऊपर भी नहीं, ठीक है। आप कहोगे सर अगर वो किसी के ऊपर नहीं गया तो फिर क्या मतलब है?
कुछ भी मत सोचो दिमाग में उल्टा सीधा, ध्यान से सुनो मेरी बात को। मान लीजिए अगर कोई बच्चा अपने मम्मी पापा के ऊपर नहीं जा रहा है, तो मान लीजिए उसके अंदर आ, वो गुण नहीं है जो उसके मम्मी पापा के अंदर है, तो देखना उसके दादा या दादी उस प्रकार के देखने को आपको मिलेंगे। दादा के जो आपके पेरेंट्स हो गए वो इस प्रकार के देखने को मिलेंगे, या दादा के दादा इस प्रकार देखने को मिलेंगे। तो ऐसा जरूरी नहीं है कि जो बच्चा रहेगा वो अपनी मम्मी पापा के ऊपर ही जाएगा, उनकी जो पिछली जो पीढ़ियां रही है उसमें से किसी और के ऊपर भी बच्चा जा सकता है, ठीक है। तो इसके दिमाग के अंदर कुछ भी कचरा मत लाया करो। अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर है, ये रहा अगला क्वेश्चन। ये क्यों मुंह फाड़ रहा है भाई इतना अच्छा जीभ बता रहा है। हाँ, एनसीईआरटी की किताब के अंदर, एनसीईआरटी किताब के अंदर लगभग इतने पेज पर बड़ी सी जीभ डाली हुई है, ठीक है। अब यहां पर क्वेश्चन दे दिया, स्वाद कलिकाओं की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है यहां पर? स्वाद कलिकाओं की बात हो रही है, टेस्ट बड्स की यहां पर बात हो रही है। उनका सही अनुक्रम जीभ के सिरे से अगल बगल और फिर पीछे तक क्या होगा? बताओ भाई, किसके माध्यम से जीभ से आप स्वाद लेते हो? आपने देखा होगा जैसे हम लोग गोली खाते हैं तो बिल्कुल पीछे की तरफ, ठीक है, जिसे बोलते हैं कि पीछे घाट की तरफ दे जा, <laughs> ठीक है, और फिर पानी पीते हैं। कोई और चीज खानी होती है, मिठाई खानी होती है, खाना तो अगली तरफ रखते हैं आपकी, ठीक है। तो आपको बताना है कि ये अगल बगल और पीछे तक का जो यहाँ पर सीक्वेंस होगा, अनुक्रम होगा जीभ का, वो क्या होगा। यार पिक्चर में भी लिखा हुआ है, पिक्चर से भी चीज क्लियर हो रही है, वरना अपनी जीभ निकाल के करो आ और उससे देखो कि किस किस से आपका पता लगेगा। बताओ, सामने आपकी स्क्रीन पर ऑप्शन है, जल्दी से इसका आंसर बताओ, क्या इसका आंसर सही हो जाएगा, किसके साथ आप जा रहे हो, ठीक है। यहाँ पर आंसर बी बी के साथ जा रहे हो, बिल्कुल ठीक है। किसके आप लोग जा, साथ जा रहे हो? यहाँ पर बीबी के साथ जा रहे हो। कैसा हो जाएगा? आगे मीठा, फिर नमकीन खट्टा और फिर पीछे कड़वा हो जाएगा। सेकंड आंसर यहाँ आपका सही हो जाएगा। बढ़ गए हम लोग अपने कौन से क्वेश्चन की ओर, अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग आ गए, ट्वेंटी क्वेश्चन की ओर आ गए, ठीक है। हमारे डेढ़ घंटा हो गया हमें कराते हुए। अच्छा, तो मेरी घड़ी आगे चल रही है क्या? मेरी घड़ी आगे चल रही है भाई। अगला क्वेश्चन देखिए सामने स्क्रीन पर है, ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन आ गया, इसके बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। ठीक है भाई, ठीक है, वाह भाई वाह, तारीफ करे जा रहे हो, ठीक है। देखिए ये रहा स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। क्लास थर्ड के विद्यार्थियों के लिए ईवीएस में निम्नलिखित में से कौन सा सीखने का परिणाम यानी कि अधिगम प्रतिफल नहीं है। देखिए चाहे आपके जितने भी सब्जेक्ट हो, चाहे आपकी लैंग्वेज हो, मैथमेटिक्स हो, ईवीएस हो, सोशल साइंस हो, साइंस हो, पर्टिकुलर जितने भी सब्जेक्ट आप लोगों को पढ़ाए जाते हैं यानी बच्चों को पढ़ाए जाते हैं, तो उन सभी के लर्निंग आउटकम्स पता होना बहुत जरूरी है, ठीक है। जिसके बारे में मैंने आपको एक बार जिक्र भी करा था लर्निंग आउटकम्स के बारे में। एक मतलब मैं गवर्नमेंट जो आपकी ये ट्रेनिंग होती है उसका हिस्सा था, तो वहां पर उनको टीचर्स ट्रेनिंग से संबंधित चीजें बतानी थी, पहले हमने ही सीखी थी, ठीक है। तो लर्निंग आउटकम्स का सीधा सा ये मतलब होता है कि बच्चे ने जितनी लर्निंग करी है, जितना उसने अधिगम करा है, सीख, सीखा है, वो किस हद तक पहुंचा है, कितना चीजों को सीख पाया, उसका एक प्रकार का आकलन होता है। जैसे अगर मैं आपको यहाँ पर चीजें क्या काम करा रहा हूँ, सिखा रहा हूँ, तो आप लोग क्या काम कर रहे हो, अधिगम कर रहे हो, लर्न कर रहे हो आप लोग यहाँ पर चीजों को। तो इसके बाद मैं आप लोगों से पूछूंगा, बताओ भाई कितना स्कोर आपका हुआ, बताओ तीस में से आपका कितना स्कोर आया। तो आप लोग अपने उल्टे सीधे बताओगे सर जीरो आया, पंद्रह आया, तीस आया, ठीक है। तो उसके बाद मुझे पता चलेगा कि लर्निंग आउटकम्स कितने प्राप्त हुए, ये चैप्टर आपको कितनी समझ में आया, ये सब्जेक्ट कितना समझ में आया। तो हर सब्जेक्ट के लर्निंग आउटकम्स होते हैं। इसने पूछा है कौन सा लर्निंग आउटकम्स नहीं है, वो आपको बताना है, ठीक।
पहला, अच्छे और बुरे स्पर्श पर अपनी राय व्यक्त करना, बिल्कुल ठीक बात है। गुड टच और बैड टच की यहाँ पर बात करी जा रही है। आई थिंक ये क्वेश्चन मैं पहले डिस्कस कर चुका हूँ, ठीक है, मेरे ख्याल से शायद सीटेट 20 अगस्त में पूछा गया होगा। देखिए गुड टच और बैड टच की बात करी जा रही है। मैं बार बार एक बात कहता हूँ कि जितनी बातें मैं लिखता हूँ ना, उससे ज्यादा जितनी बातें मैं समझाता हूँ वो आपके एग्जाम में आते हैं। क्यों? क्योंकि पैडागोजी का सेक्शन आपके एग्जाम में बहुत ज्यादा बनता है। अब देखिए मैं बार बार बहुत टाइम से, मतलब अब आप लोग तो अभी पढ़ना है, बहुत टाइम से एक बात कहता रहा हूँ कि जैसे जो करिकुलम होता है, ठीक है, जैसे राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 भी आई थी, जो करिकुलम होता है, तो करिकुलम के अंदर हमें यहाँ पर सेक्स एजुकेशन की बात करनी चाहिए। जैसे यहाँ पर जो बच्चों को बताई जाती है, क्योंकि आपने देखा होगा जो बच्चा किशोर अवस्था में जाता है, किशोर अवस्था के अंदर जाता है, ठीक है, तो वहां पर मैंने आपको समझाया होगा कि जो बच्चे यहाँ पर किशोर होते हैं, अपना बढ़ते हैं, तो उनके साथ में कुछ फिजिकल चेंज आते हैं, ठीक है, जैसे जो वय संधि होती है लड़के लड़कियों में शुरू हो जाती है, लड़कों में जैसे मेंस्ट्रुएशन साइकिल पीरियड्स वगैरह शुरू हो जाते हैं और लड़कों की आवाज बदल जाती है, दाढ़ी मूछ उनका आ जाती है। तो वहां पर जब इनमें शारीरिक परिवर्तन उसके अंदर आते हैं तो बड़े कंफ्यूज हो जाते हैं, यार हमारे साथ ऐसा क्यों हो रहा है। तो जो लड़कियां होती है वो तो अपनी मदर से, कोई बड़ी सिस्टर होगी उनसे कंसल्ट कर लेती है, लड़के नहीं कर पाते। इधर उधर वो ऑथेंटिक चीज़ों का सहारा नहीं लेते, अपने दोस्त यार से पूछते, उनको भी जानकारी नहीं होती। तो एटलीस्ट इसलिए कहा जाता है एक प्रॉपर वे के अंदर एक जो गाइडेंस के थ्रू अच्छे लोगों की उसमें एक इस प्रकार की एजुकेशन यहाँ पर होनी चाहिए। मान लीजिए आपकी क्लास में छोटा सा बच्चा है और छोटे से बच्चे के साथ में कोई गलत हरकत कर रहा है, तो आप अपने छोटे बच्चों को, जो आपका बच्चा स्कूल में जाता है, बाहर जाता है, उसे कम से कम इतना समझा सकते हो कि बेटा गुड टच और बैड टच क्या होता है, कि बेटा अगर कोई आपको ऐसे चेस्ट पर हाथ लगा रहा है, आपके पैर के बीच में आपको प्रेस कर रहा है, ठीक है, या गलत तरीके से आपको किस कर रहा है, आप हमें आके बताइए, ठीक है। तो इस प्रकार की एजुकेशन आप बच्चों को दे सकते हैं। तो ये तो लर्निंग आउटकम्स का आपका प्रतिफल होता है, ठीक है, और <laughs> लर्निंग आउटकम्स का आपका परिणाम होता है। अगला है देखे गए अनुभव और अनुभव किए गए मुद्दों पर आवाज उठाना और समाज की प्रथाओं से संबंधित करना, जैसे संसाधनों के स्वामित्व में भेदभाव। तो भेदभाव नहीं करना किसी भी रिसोर्स के बीच में, सभी को एक जैसा हमको रखना है, तो ये आपका नेगेटिव है। कुछ स्थानीय इंडोर आउटडोर खेलों में नियमों का अवलोकन करना कर सकते हैं, कक्षा की दिशाओं की पहचान करना। सेकंड आंसर यहाँ पर आपका सही हो जाएगा, किसी प्रकार से आपको भेदभाव नहीं रखना है, ठीक है, ठीक ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन। जो लोग कोर्स के बारे में पूछ रहे हैं तो भाई मैं शुरू में बता देता हूँ, प्ले स्टोर डाउनलोड करो, SACHIN ACADEMY ऑफिशियल डाउनलोड करो, वहाँ पर सभी सब्जेक्ट के टीचर आपको अलग अलग कोर्स पढ़ा रहे हैं। ये जो एनसीईआरटी एनसीईआरटी सब उसके अंदर मिल जाता है, टीचर भी पढ़ाता है, नोट्स के अंदर भी मिल जाता है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी मिल जाता है, ठीक है। कोई किताब विताब लेने की जरूरत नहीं है बिल्कुल भी। मार्केट के अंदर बहुत बुरा हाल है, क्योंकि मार्केट के अंदर आप लोगों को मैं बात बताऊं, जितने भी इंडिया के अंदर सारे बड़े पब्लिकेशन है वो सब मेरे पास आते हैं कि सर हम आप, आपके नाम से किताब निकाल रहे हैं, लेकिन जब तक मुझे बेस्ट कंटेंट नहीं मिलता मैं किताब नहीं निकालता, ठीक है। हालांकि मेरे नाम से फेक किताबें पूरे देश भर के अंदर चल रही है, मेरी फोटो लगाकर, उनसे बचना, मेरी अभी तक कोई किताब नहीं आई है, ठीक है, CTET की जो है, ठीक है, कभी कोई फेक ले लो। इसलिए मार्केट में सभी किताबें मैं बता रहा हूँ आपकी ज्यादातर कचरा किताबें मिलेगी, ठीक।
अगला क्वेश्चन है, एनसीईआरटी पढ़ सकते हो, एनसीईआरटी बेस्ट और ऑथेंटिक है, ठीक है, वो आपके लिए। जैसे ईवीएस की बात करो, एनसीईआरटी, ठीक है, वो आपकी बेस्ट है। क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि भोजन के निम्नलिखित समूहों में से उस समूह का चयन कीजिए जिसमें सभी इकाई प्रोटीन समृद्ध होते हैं। बताओ भाई प्रोटीन किस किस में होता है? प्रोटीन का क्या काम होता है? जो हमारे जैसे मसल्स की जो रिकवरी करता है, जैसे मैंने बताया था जिम के अंदर जो लड़के जाते हैं तो शेकर में पीते नहीं रहते, प्रोटीन शेक पीते हैं। वो प्रोटीन क्या पीते हैं? जैसे वो जिम में जाते हैं तो जिम में जाकर बेसिकली हम लोग बॉडी नहीं बनाते, हम लोग बॉडी तोड़ते हैं, क्योंकि जिम में जाते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, हैवी वेट उठाते हैं, उससे क्या होता है, हमारे मसल्स टूटते हैं, और जब मसल्स टूटते हैं तो उसकी रिकवरी के लिए हमें चाहिए होता है अमीनो एसिड चाहिए होता है। तो फिर जब अमीनो एसिड मिलता है, प्रोटीन मिलता है, अच्छी डाइट मिलती है, नींद मिलती है, तो जो आप हमारे मसल्स होते हैं वो परत बाई परत बढ़ते जाते हैं, यानी हमारा हमारा मसल्स बढ़ता जाता है। तो हम लोग जैसे मान लीजिए बाइसेप्स की एक्सरसाइज कर रहे हैं, ठीक है, तो ये जब पुराने मसल्स टूटेंगे, नया मसल्स इसके ऊपर आएगा, फिर इसके ऊपर आएगा, फिर इसके ऊपर आएगा, तो ये हमारे क्या होगा, साइज बढ़ जाता है। तो उसके लिए प्रोटीन की जरूरत होती है। किसमें होता है? अंडे में होता है, दाल में होता है और मछली में भी होता है। तो पहले ही आंसर ठीक लग रहा है, क्या इनके अलावा भी किसी और के अंदर लग रहा है? <coughs> बिल्कुल ठीक आंसर पहले के साथ आप लोग चले जाओगे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। वाह भी वाह, बड़ा क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़ना। आई होप आपकी स्क्रीन पर आ रहा होगा, ठीक है, तो ध्यान से पढ़ना, क्वेश्चन बड़ा है, स्क्रीन पर सही से आ रहा होगा, ठीक है। चलिए भाई शुरू कर लेते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। क्या आपको दिया हुआ है, ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन से कथन इस तथ्य को स्पष्ट करते हैं कि जो पर्यावरण अध्ययन है, ईवीएस जो होता है, एक अंत्य अनुशासनिक विषय होता है, यानी कि आपका इंटरडिसिप्लिनरी सब्जेक्ट होता है। क्या होता है? इंटरडिसिप्लिनरी सब्जेक्ट होता है। देखिए मैंने आपको यहां पर बताया हुआ था ईवीएस के बारे में कैसी अप्रोच के माध्यम से पढ़ाया जाता है, इंटीग्रेटेड अप्रोच के माध्यम से पढ़ाया जाता है। कौन सा कहा गया मेरा पेन, इंटीग्रेटेड अप्रोच के माध्यम से पढ़ाया जाता है। ये रहा जिसके बारे में आपकी अनुशंसा 2000 में हुई थी इंटीग्रेटेड अप्रोच के माध्यम की, और उसके बाद 2005 वाले एनसीएफ में इसको लागू कर दिया। इंटीग्रेटेड अप्रोच का बेसिकली जो आपका यहां पर दिया हुआ है, ये वर्ड जो आपके सामने लिखा हुआ है कि इंटरडिसिप्लिनरी सब्जेक्ट, ठीक है, कौन सा इंटरडिसिप्लिनरी सब्जेक्ट, यानी जितने भी सब्जेक्ट है, साइंस, सोशल साइंस, ईवीएस या पेडागोजिकल जो भी क्वेश्चन बनते हैं, उनके सभी एस्पेक्ट को एक साथ पढ़ा जाएगा, या कह सकते हो उसको इंटीग्रेट करके पढ़ाया जाता है। इन ये आपका इंटरडिसिप्लिनरी सब्जेक्ट माना जाता है, ठीक है। तो यहां पर ऑप्शन दिए हुए हैं कि कौन सा कथन इस तथ्य को स्पष्ट करता है। यह पर्यावरण के सभी पहलुओं को समझने के लिए विभिन्न विषयों के ज्ञान को एकीकृत करता है, बिल्कुल ठीक बताया। साइंस हो गया, सोशल साइंस हो गया, ईवीएस हो गया, तो सभी को एकीकृत करता है, बिल्कुल ठीक हो जाएगा पहला आपका। यह विविध रूप में अवधारणाओं यानी जो कंसेप्ट होते हैं उनको शामिल करने वाला एक अंतःशासनिक क्षेत्र होता है, बिल्कुल होता है, ये भी हो जाएगा। यह आपका जैविक यानी कि आपका बायोलॉजिकल, सोशल यानी सामाजिक और सांस्कृतिक पर्यावरण में होने वाली अंतःक्रिया का भी क्षेत्र क्षेत्र होता है, बिल्कुल क्षेत्र होता है, ठीक है, क्योंकि सभी सब्जेक्ट को बच्चे यहाँ पर इंटीग्रेट करके पढ़ रहा है। जैसे एक क्वेश्चन आया था कि आप बच्चों को किस माध्यम से बताओगे कि कौन सी चीज समाज से, संस्कृति से, इन चीजों से जुड़ी हुई है, तो सबसे बढ़िया तरीका वो होता है आ, घरों के अंदर कौन सी पूजा की जाती है, कौन से पौधे की पूजा करते हैं जो खासकर महिलाएं करती है? तुलसी का। देखो तुलसी का पौधा है तो तुलसी का पौधा सामाजिक रूप से बड़ा महत्वपूर्ण माना जाता है, ठीक है। सामाजिक रूप से महत्वपूर्ण क्यों? मेडिसिन बनाने के काम आता है। सांस्कृतिक रूप से बड़ा महत्वपूर्ण माना जाता है, क्यों? सांस्कृतिक रूप से तुलसी के पौधे की लोग पूजा भी करते हैं, आयुप आपने देखा हुआ। तो इस प्रकार से क्या होता है, चाहे सामाजिक हो सांस्कृतिक हो, इनके बीच में इंटर जो मतलब इंटरेक्शन की बात होती है, अंतरक्रिया की बात होती है, तो ईवीएस में ये सब चीजें एक साथ इसलिए पढ़ाई जाती है, ठीक है। ये भी ठीक है। यह जैविक और जीवेतर घटकों के मध्य परस्पर आश्रित है एवं अंत क्रिया करने वाला क्षेत्र है, ये क्षेत्र नहीं है भाई आपका, ठीक है। और यह उच्च प्राथमिक कक्षाओं के विज्ञान एवं सामाजिक विज्ञान विषयों की पहले की तैयारी गलत। ये पहले की तैयारी नहीं है कि अगली क्लास में जाने से पहले हमें बच्चों को सोशल साइंस साइंस पढ़ाना है तो पहले से उसका बेस बना दो, ये नहीं है। एबीसी आंसर आपका सही हो जाएगा, फर्स्ट आंसर आपका सही हो जाएगा। आप लोग यहाँ पर किसके साथ जा रहे हो? आप लोग यहाँ पर जा रहे हो फर्स्ट के साथ आप लोग जा रहे हो। अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपको दिया हुआ है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है, कौन सा पेयर आपका सही है, वो आपको बताना है, ठीक है। यहां पर सारी जगह टैप रूट टैप रूट दिया हुआ है, कौन सा tap root tap root, tap root यानी कि मूसला जड़। कौन सी जड़ होती है मूसला जड़? टैप रूट। मूसला जड़ आपकी बेसिकली कोई भी पौधा बना लो, ठीक है। वैसे मेरी ड्राइंग खराब है, जल्दी जल्दी बना देता हूं। तो बेसिकली जो आपकी एक जड़ होती है जिससे आपकी अलग अलग प्रकार की जड़ें निकली होती है, तो ये जो आपकी आ, रहती है ये आपकी टैप रूट यानी मूसला जड़ कही जाती है, जिससे आपकी अलग अलग प्रकार की जड़ें निकली होती है। आपको बताना है किसके अंदर होती है, क्या गेहूं के अंदर होती है, क्या मक्का के अंदर होती है, गाजर के अंदर होती है, या फिर बांस आपके अंदर होती है? बताओ सही आंसर क्या हो जाएगा, किसके साथ आप लोग जा रहे हो? आपके तो कमेंट ही रुक गए भाई, ठीक है, आ गए फिर से आ गए। बताओ किसके साथ जा रहे हो? थर्ड के साथ जा रहे हो, बिल्कुल ठीक, गाजर, ठीक है। ये आपकी क्या होती है? टैपरूट होती है, मूसला जड़ होती है। अब क्या सर ये एनसीईआरटी के अंदर नहीं है, करते रहो दो चार क्वेश्चन ऐसे, ठीक है। एनसीईआरटी तो करा ही रहा हूं, ये भी आप लोग करते रहिए, ठीक। अगला क्वेश्चन सामने स्क्रीन पर है, नजर डालते हैं। क्वेश्चन आपके सामने है कि यश ने अध्यापक से पूछा कि कुछ भोजन भोजन उत्पादों के पैकेट पर हरे गोले क्यों है? आप लोगों ने देखा होगा, मान लीजिए कोई भी आप लोग चीज लेने जाते हो, पैकेट जाते हैं, तो वहां पर आपको क्या देखने को मिलेगा? हरे गोले आपको देखने को मिलेंगे। और ये मेरा गोला शायद आपको स्क्रीन में दिख भी नहीं रहे दिख नहीं रहा होगा। जबकि कुछ भोजन उत्पादों के पैकेट पर लाल गोले भी बने होते हैं। क्या बने होते हैं? कुछ पर आपके लाल गोले बने होते हैं, ये आपको दिख जाएगा। अध्यापक समझाते हैं कि जो हरे गोले होते हैं वो शाकाहारी खाने के लिए होते हैं। हरा गोला किसके लिए? शाकाहारी खाने के लिए। और जो लाल गोले होते हैं वो किसके लिए होते हैं? ये मांसाहारी खाने के लिए होते हैं। तो अध्यापक ने विद्यार्थियों को विभिन्न भोजन उत्पादों के पैकेट देखकर उन्हें शाकाहारी अथवा मांसाहारी में सूचीबद्ध करने के लिए उनको यहां पर कहा है कि इनको सूची का अकॉर्डिंग लगाओ। तो इस गतिविधि में, इस एक्टिविटी में निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया यहां पर शामिल है? बेसिकली क्वेश्चन आपके दिया हुआ है आपके प्रक्रिया कौशल से, किससे? प्रक्रिया कौशल यानी कि आपका प्रोसेस स्किल, ठीक है। तो अलग अलग प्रकार के आपके प्रोसेस स्किल आपको दिए हुए हैं। एनसीईआरटी की किताब देखना तो वहां पर लिखा हुआ है शुरुआत में मूल्यांकन संकेतक करके दिया हुआ है, जिसमें आपका ऑब्जर्वेशन करी जाती है, चर्चा करी जाती है, पूछताछ करी जाती है, न्याय के प्रति समानता की बात करी जाती है। ये सब आपके ऑब्जर्वेशन वो मूल्यांकन संकेतक होते हैं, ठीक है। तो किसकी यहाँ पर बात हो रही है, सामने स्क्रीन पर ऑप्शन है, बताओ जल्दी से क्या आंसर होगा, तब तक मैं थोड़ा सा पानी पी लेता हूँ, ठीक है। किसके साथ आप जा रहे हो? दीदी के साथ जा रहे हो, दीदी के साथ है, दीदी परफेक्ट है। ए के साथ भी जा रहे हो, अब डी के साथ जा रहे हो, ठीक है। सर परचेज क्लास नहीं हो रहा है, भाई हो जाएगा, एप्लीकेशन के ऊपर सही से करा करो, सभी बच्चे वही से करते हैं, ठीक है। किसके साथ जा रहे हो आप लोग? ज्यादातर डीडी के साथ आप जा रहे हो, कोई और भी है इसके अलावा? सारे डीडी वाले हैं। डीडी क्या है, पहले डीडी को ही देखते हैं, ए और डी, ठीक है। चलो भाई देखते क्या है ए में। अच्छा आप लोगों ने देख लिया प्रक्रिया कौशल, ठीक है। <laughs> तो यहाँ पर आप लोगों ने देख लिया कि पहचान करना क्या होता है, आइडेंटिफिकेशन करना, ये आपका प्रोसेस स्किल होता है। और यहां पर क्या काम कर रहा है, आइडेंटिफिकेशन किया जा रहा है कि कौन सी चीज शाकाहारी है और कौन सी चीज मांसाहारी है, ठीक है। यहां पर कोई कल्पना हो रही है? कल्पना थोड़ी हो रही है, यहां पर तो सीधा लिखा है हरी वाली शाकाहारी, लाल आपकी मांसाहारी, तो कल्पना नहीं हो रही। क्या यहां पर कोई बाइस है, कोई पूर्वाग्रह है? कोई पूर्वाग्रह नहीं है आपका। यहां पर वर्गीकरण किया जा रहा है, क्लासिफिकेशन किया जा रहा है दोनों चीजों के बारे में, ठीक है। तो दीदी वालों फोर्थ आंसर आपका सही हो जाएगा, आपका दीदी वाला आंसर ठीक हो जाएगा, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन आपके सामने, ठीक। क्वेश्चन दिया हुआ है कि जिस राज्य से नीरज चोपड़ा संबंधित है, पता है भाई साहब ने क्या काम करा ऑनलाइन एग्जाम के अंदर, नीरज चोपड़ा पूछ लिए, पीवी सिंधु पूछ लिए। अब नीरज चोपड़ा आपको पता है कौन से है, जेवलिन थ्रो के आपके प्लेयर है, यानी कि आपके भाला फेंक के आपके खिलाड़ी है। किसके? भाला फेंक के आपके खिलाड़ी है, ठीक है। और अगर एक पूछ लिया तो आपको पीवी सिंधु पूछ ली थी, ठीक है, पीवी सिंधु पूछ ली थी। ये थी आपकी बैडमिंटन की खिलाड़ी है और कहा की है, हैदराबाद की है आपकी, कहा की, हैदराबाद की। तो एग्जामिनर ने देखो किस तरीके के क्वेश्चन पूछे। इन्होंने कहा कि जो नीरज चोपड़ा है, और कहा के रहने वाले नीरज चोपड़ा, हरियाणा के रहने वाले नीरज चोपड़ा, तो उस राज्य के जो लोग हैं यानी हरियाणा के जो लोग हैं उनका मुख्य भोजन क्या है बताओ भाई हरियाणा वालों, आपके भोजन की बात आ गई, हरियाणा का भोजन सबसे दमदार भोजन, ठीक है, तो वो आपके बात आ गई। बताओ भाई कौन सा भोजन आपका माना जाता है? इडली, चटनी, चावल, सांबर। ये आप लोग हरियाणा के लोग खाते हैं, उसको कौन खाएगा? इसको खाते पीवी सिंधु के लोग, यानी हैदराबाद के हो जाएगा। अगला ऑप्शन आपके सामने है रोटी, दाल, राजमा, आलू पराठा। ये आंसर क्या हो जाएगा? ये आपका ठीक हो जाएगा गलत? बिल्कुल ठीक हो जाएगा, यही तो खाते हैं, ठीक है, जो हरियाणा के लोग खाते हैं, सेकंड हो जाएगा। एक यहां पर आपको नाम दिख रहा है टेपियोका, क्या दिख रहा है? टेपियोका, जिसका दूसरा नाम है कसावा, या फिर इसका एक और नाम आप लोग लिख सकते हो कप्पा। तो जो आपका टेपियोका है ये आपका केरल के अंदर पाया जाता है, ठीक है, केरल के अंदर पाया जाता है। वहां के लोग इसको जमीन के नीचे उगाते हैं, फिर उसके बाद इसको निकालते हैं, खाते हैं, ठीक है। तो ये आपका टेपियोका होता है, ठीक। तो आंसर क्या हो जाएगा? हरियाणा के लोगों का सेकंड हो जाएगा, ये वाला आपका पीवी सिंधु का हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन आपके सामने, ठीक। देखिए भाई अगला क्वेश्चन आपको क्या दिया हुआ है, इसके ऊपर नजर डाल लेते हैं, ठीक है। चलो भाई अगला क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए। अरे सीधा पढ़ते भाई, अभिकथन यानी कि अजर्शन आपको दिया हुआ है। ईवीएस के सीखने को अवलोकन यानी ऑब्जर्वेशन, पहचान यानी कि आइडेंटिफिकेशन, वर्गीकरण यानी कि आपका क्लासिफिकेशन आदि से संबंधित प्रक्रिया कौशल। देखो आगे ना प्रोसेस स्किल आगे, मैंने कहा प्रोसेस स्किल के ऊपर आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन जरूर आता है। या तो एग्जामिनर जो पहले क्वेश्चन देता था, आसान क्वेश्चन देता था, वो पूछता था बताइए निम्नलिखित में से कौन सा प्रक्रिया कौशल है, कौन सा प्रक्रिया कौशल नहीं है, ठीक है। अब जो एग्जामिनर क्वेश्चन पूछता वो देता आपकी समझ पर आधारित, कोई आपको एक ऐसी सिचुएशन दे देगा और उसमें पूछेगा बताइए कौन से प्रक्रिया कौशल का इस्तेमाल किया जा रहा है। मान लीजिए अगर एक टीचर बच्चों को चिड़ियाघर में लेकर जा रहा है तो वहां पर जाकर वो किन बच्चों के किस प्रक्रिया कौशल की बात कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ यहाँ पर आपको बताना कि ईवीएस के सीखने को इन प्रक्रिया कौशलों के माध्यम से उन्मुख होने की आवश्यकता बिल्कुल चाहिए, ये जो आपके प्रक्रिया कौशल हमको चाहिए। अब इसमें जो कारण दिया है, रीजन दिया, उसने रीजन दिया है कि जो अलग अलग प्रकार के जो प्रक्रिया कौशल होते हैं उनको प्राप्त करने के माध्यम से ईवीएस के सीखने के परिणामों को हासिल करने की संभावना होती है, बिल्कुल ठीक होती है। तो दोनों ठीक है और ये इसकी सही प्रकार से व्याख्या करता है। प्रोसेस स्किल यानी कि प्रक्रिया कौशल जरूर आपको करने हैं। मैं लगभग हर क्लास के अंदर आपको एक प्रक्रिया कौशल कराऊंगा क्योंकि एक एग्जाम में मतलब आपके एग्जाम में एक नंबर का डेफिनेटली पूछा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन कि मच्छरों के प्रजनन को रोकने के लिए ठहरे हुए पानी के पृष्ठ पर केरोसिन डालने का परामर्श क्या होता है। देखिए आप लोगों ने देखा होगा कि जो मच्छर होता है, अगर एक जगह पर आपका पानी रुक जाता है, ठीक है, या मान लीजिए एक जगह पर पानी रुक गया तो इसके अंदर आपका मच्छर आ जाता है, ठीक है। तो बीमारियों का कारण होता है एक जगह पर पानी रुका हुआ, इसलिए कहा जाता है एक जगह पर पानी को नहीं रोका जाना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर क्या डाल दिया, इस पानी के अंदर डाल दिया केरोसिन तेल डाल दिया, ठीक है, इसके अंदर ये ऑयल डाल दिया, ये डल गया ऑयल, ये डल गया ऑयल। तो पता है जब ये ऑयल डलता है तो जो मच्छर होता है, तो ये मच्छर का जो लार्वा होता है ना, क्योंकि ऑयल डलने पर क्या होता है, पानी का जो घनत्व होता है, डेंसिटी होती है, वो पानी की डेंसिटी यानी घनत्व कम हो जाता है, और कम हो जाता है तो जो मच्छर का लार्वा लार्वा होता है इसको सांस नहीं मिलती, यानी कि ऑक्सीजन नहीं मिलती, और ऑक्सीजन नहीं मिलती तो लार्वा खत्म, मच्छर खत्म, बीमारी भी खत्म। इसलिए पानी में क्या डालते हैं, तेल डाल देते हैं ताकि मच्छर के लार्वे को खत्म कर दे और ताकि मच्छर से होने वाली बीमारियां ना हो सके। तो आपको बताना क्या होता है, मच्छर केरोसिन से प्रतिकर्षित होकर भाग जाते हैं, जी नहीं, केरोसिन से ऑक्सीजन की कमी हो जाती है और लार्वा मर जाता है। मच्छर केरोसिन से मर जाते हैं, ये आपका ठीक हो जाएगा, मच्छर केरोसिन से मर जाते हैं, सेकंड आंसर इसमें आपका सही हो जाएगा, ठीक है। सर आपका स्वेटर बहुत अच्छा है, ठीक है। फोर्थ के साथ भी जा रहा हूँ, फोर्थ कौन सा है, केरोसिन की परत ऑक्सीजन की आपूर्ति को, अच्छा यार सबसे अप्रोप्रिएट तो ये है, केरोसिन से तो मर जाते हैं जब पानी के अंदर डालते हैं, लेकिन इससे अप्रोप्रिएट ये भी है, बहुत सही भी, इसलिए कहते हैं CTET में सारे ऑप्शन पढ़ लिया करो। केरोसिन की जो परत है ऑक्सीजन की आपूर्ति को रोक देती है, मैंने कहा ना जो आपका डेंसिटी है पानी की उसको घनत्व को कम कर देती है, और मच्छरों का जो प्रजनन होता है वो थम जाता है और वो लार्वा वही मर जाता है। फोर्थ आंसर सबसे अप्रोप्रिएट है इसका, ठीक है। मच्छर केरोसिन की परत में फंस जाते हैं, नहीं भाई आपका।
बढ़ते अब आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये रहा सामने आपकी स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन, ठीक है, ये रहा आगे अगला क्वेश्चन, बड़ा क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़ना बड़े क्वेश्चन को, ठीक है। चलो भाई ठीक ठीक, चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर दिया हुआ है। ये रहा कि जो शोभित है वो किताब में एक चित्र देखता है। क्या चित्र देखता है? जिसमें लड़कियों को गोटियां खेलते हुए, <coughs> लड़की गोटी नहीं खेलती, एक हमने देखा था लड़कियां खेलती है ऐसे, वो पत्थर सा ले लेती है, फिर एक ड्राइंग सी बना लेती है यूं, और फिर उस पर यूं फेंकती है और फिर उससे उछल उछल के उसको पार करती है। तो ऐसी लड़कियां मतलब गोटियां खेलती है। मैंने तो लोंडे लफाड़ों को भी देखा है। अब क्या हो गया सर, तो क्या हो गई, कोई बात नहीं भाई, आप लोग भी गोटी खेल लेना, ठीक है। इसलिए मैं कहता हूं जो आपके सिलेबस के अंदर दिया हुआ है gender as a social construct, जो जेंडर होता है उसको सामाजिक संरचना माना जाता है। वही गोटियों के साथ अगर लड़का भी आपको गोटियों के साथ खेलता हुआ मिलेगा, उस लड़के के घर वाले या उसका आस पड़ोस वाले कहेंगे अरे लड़कियों वाले गेम खेल रहा है, ठीक है। <laughs> तो यहाँ पर लड़कियों को गोटी खेलते हुए और लड़कों को क्रिकेट खेलते हुए, अगर वही लड़कियां क्रिकेट खेलती हुई मिलेगी तो आप क्या कहेंगे, अबे लड़कियों के क्रिकेट खेल रही है, ये तुम्हारा गेम थोड़ी है, जाओ गोटी खेलो गोटी, ठीक है। तो यहाँ पर दिया हुआ है वह अपने अध्यापक से पूछता है, लड़का पूछता है कि लड़के और लड़कियां अलग अलग क्यों खेल रहे हैं, लड़के गोटियां क्यों नहीं खेल सकते, क्यों भाई लड़कियां गोटी नहीं खेल सकते, खेल के बता देना, आज ही अपने घर के अंदर यूं फेंकना और उस पर उछल उछल के जाना, ठीक है, और डब्बे से बना देते हैं, ठीक है। और लड़कियां क्रिकेट क्यों नहीं खेल सकती, तो लड़कियां आप लोग भी यहाँ पर क्रिकेट खेल लेना, ठीक है। और अगर कोई अपने घर वालों से पिटेगा तो मेरा नाम इसमें बिल्कुल मत लेना, कभी आपकी वो क्लास बंद करवा दें, आप लोग पढ़ने भी ना हो, ठीक है। यहाँ पर दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन से पर्यावरण अध्ययन शिक्षण उद्देश्य के इस घटना में सम्मिलित होते हैं। <laughs> क्योंकि देखिए जो यहाँ पर लिखा हुआ है ना gender as social construct, gender एक सामाजिक संरचना होती है, इतनी जल्दी खत्म नहीं होगी, कभी सोच रहे हो इतनी जल्दी खत्म हो जाए, ठीक है, भले आप लोगों में दो चार पड़ जाए। अब बताइए इसके सामने स्क्रीन पर एक एक करके ऑप्शन है, उसके ऊपर नजर डालते हैं। देखिए पहला दिया हुआ है उच्च स्तरीय आलोचनात्मक सोच की बात हो रही है, जिस भी ऑप्शन के अंदर क्रिटिकल थिंकिंग आ जाए उसको पॉजिटिव में लेना, उसके ऊपर देखते सही कर देना, बाकी सब मैं देख लूंगा, मैं बात कर लूंगा सीबीएसई वालों से, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर लड़का अपनी क्रिटिकल थिंकिंग को कर रहा है कि लड़के गोटियां क्यों नहीं खेल सकते, लड़कियों को भी तो गोटी खेलनी चाहिए, लड़कियों को क्रिकेट खेलना चाहिए, ठीक है। तो आलोचनात्मक सोच को विकसित कर रहा है। व्यापक सांस्कृतिक नजरिया एवं सौंदर्य के प्रति संवेदना विकसित कर रहा है। व्यापक सांस्कृतिक नजरिया तो कर नहीं रहा है, ये कोई सांस्कृतिक नजरिया थोड़ी है। देखिए एनसीईआरटी के अंदर क्लियर एक बात लिखी हुई है कि बच्चों को आपको सेंसिटिव बनाना है, ठीक है। क्या बनाना है? सेंसिटिव बनाना है, संवेदनशील बनाना है। किसके प्रति बनाना है? जेंडर के प्रति बनाना है, ताकि जेंडर वाइज ना कर सके, लड़के लड़कियों के बीच में डिफरेंस ना कर सके। एनवायरमेंट के प्रति बनाना है, पेड़ पौधे के प्रति बनाना है, जानवरों के प्रति बनाना है, ठीक है। तो लेकिन इस प्रकार से नहीं। अगला आपके सामने है अवलोकन और चित्रण के आधार पर समझ विकसित करना, बिल्कुल ठीक बात है। तभी कहेंगे क्लासरूम में ओ भाई दो दो लड़के आ जाओ, दो लड़के आ जाओ, लड़कियां आप लोग क्रिकेट खेलो, लड़कों तुम गोटी खेलो यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर चित्र के माध्यम से या ऑब्जर्वेशन के माध्यम से उसको समझा सकता है। सामाजिक घटना के बारे में जिज्ञासु यानी क्यूरियोसिटी बनाने के लिए संज्ञानात्मक की ये क्षमता होती है, बिल्कुल ये भी होती है। तो आपका सिर्फ बी इसके अंदर गलत होता है, ठीक है। तो आप लोगों के अंदर भी क्यूरियोसिटी जगेगी, आज मैं भी गोटी खेलूंगा, ठीक है, गोटी गोटी खेलेंगे। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर आपका ए C D, का A C D, A C D, A C D, A C D, fourth answer हो जाएगा। आप लोग यहाँ पर किसके साथ जा रहे हो? आप लोग यहाँ पर फोर्थ के साथ जा रहे हो, ठीक है। चलो बढ़ते अब आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके सामने क्या, अरे यार एक एक और गेम था गोटी वाला, पता उसमें क्या काम करते थे? अभी ध्यान आया, वो लड़कियां खेलती रहती थी, चार पांच गोटी ले ली और फिर पता है क्या काम करती थी, ऐसे मुट्ठी से भर के खेली होगा कोई सा, आप में से खेला होगा कोई, लड़के तो नहीं खेलेंगे, लड़कियां खेलेंगी। ऐसे पत्थर सा लिया, उसको यूं फैला, इतने में बाकी को पकड़ लिया, ऐसे के गेम खेलती थी। ये भी गोटी वाला गेम है, ठीक है। अब यार हमने कभी खेले ही नहीं, ठीक है, वही समाज की वजह से, तभी तो जेंडर को सामाजिक संरचना माना जाता है, तभी तो कहता है सीबीएसई पढ़ो इस चैप्टर के बारे में, ठीक है। तो खेलना है गोटी वाला गेम। <laughs> अगला देखते हैं, नीचे दी गई पहेली को हल करो। अभी करते हैं भाई पहेली को। कूटी जाती हूँ पीसी जाती हूँ, कौन सी बला है भाई? भोजन तीखा खूब बनाती हूँ, अच्छा भोजन को जो तीखा बनाती है। खाने में ज्यादा होने पर मुंह से निकलती है क्या? सीसी। <laughs> क्या निकलती है? और आंख और नाक से निकल लेती है पानी, याद दिला दूं उनकी नानी, सोचो सोचो कौन हूं मैं, जल्दी बोलो कौन हूं मैं। अगर आपने इसकी ज्यादा मात्रा खाई तो सब चीज आपको याद दिला देगी, सी सी पी सी सब आपकी निकलेगी। तो बताओ यहाँ पर किसकी बात हो रही है? हल्दी की बात हो रही है, लौंग की बात हो रही है, यहाँ पर बात हो रही है आपके लाल मिर्च की बात हो रही है, रेड चिली की बात हो रही है। अगर आपने ज्यादा खा ली, नानी आंख में पा, पानी, ना आंख में नाक में पानी, आपकी हालत बेकार कर देगी, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन अब आपके सामने स्क्रीन पर आ गया, जो आपका लास्ट क्वेश्चन है, इसके ऊपर नजर डाल लेते हैं, फिर उसके बाद अपना मुझे आप लोग स्कोर बताना, ठीक है। ठीक है सर जी हमने भी खेला है, हाँ खेला होगा ये ये वाला गोटी वाला, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन आपको दिया हुआ है। अच्छा क्लास में पूरा मजा आता है ना, इंटरेस्टिंग लगती है ना, ठीक है। इसलिए मैं कहता हूँ बार बार एक बात कहता हूँ, कभी भी सिर्फ क्वेश्चन और आंसर मत पढ़ना, किसी भी चैप्टर को डिटेल में पढ़ना कोशिश करा करो। 500 क्वेश्चन मत पढ़ो, 500 क्वेश्चन पढ़ने की जगह 50 क्वेश्चन ऐसे पढ़ लो जो डिटेल में आपको बता रखे हो, जो डिटेल में दिए हो, ठीक है, उनसे भी आपका सीटेट का एग्जाम पास हो जाता है। और ये पेपर आपका समझ पर आधारित होता है, इसमें रटने से काम नहीं चलता, इसलिए समझ बनाओ। मैं भी आपने देखा होगा कोई चीज मैं आपको रटाता नहीं हूँ कि कोई चीज ये, ये रट लो, रटने वाला पेपर नहीं है। पेपर समझ लिया, पास नहीं हो गए, बहुत अच्छे नंबर से आप लोग पास करोगे, ठीक है। क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि प्राथमिक स्कूल की अध्यापिका यानी प्राइमरी स्कूल की कोई टीचर है, क्या नाम है, प्रिया, ठीक है। तो अपने विद्यार्थियों के साथ पर्यावरण अध्ययन की क्लास में विभिन्न क्षेत्रों में मनाए जाने वाले फसलों की कटाई से संबंधित आपके त्योहारों पर चर्चा कर रही है। तो उसके द्वारा उल्लिखित फसलों की जो कटाई है कटाई है उससे संबंधित त्योहारों के समूह आपको बताने हैं। बताओ भाई फसलों की कटाई पर कौन कौन से आपके त्योहार मनाए जाते हैं, ये क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, ठीक है। चलो भाई पहला बिहू, बिल्कुल भाई बिहू आपका कहाँ मनाया जाता है, असम के अंदर मनाया जाता है। असम के अंदर जब फसलों की कटाई होती है तब बिहू आपका त्योहार मनाते हैं। आपने सुना होगा एक बोरा चावल, तो बोरा चावल एक खास किस्म की आपकी चावल की किस्म है जो आप पर आपका लोग इसको खाते पकाते हैं। बैसाखी ये तो आपको पता ही है, फसलों के कटाने पे करा जाता है। मकर संक्रांति पतंग उड़ाते हैं फसलों के कटाने पर, या आपके हमारे जो नॉर्थ इंडिया वहाँ ज़्यादा देखने को मिलेगा। लोहड़ी ये भी फसल की कटाई पर होती है लोहड़ी, ठीक है, जो बेसिकली आपके पंजाब के अंदर होता है। तो आंसर क्या हो जाएगा, पहले ही आंसर आपका सही लग रहा है। पोंगल आपका तमिलनाडु के अंदर मनाया जाता है, पोंगल आपका तमिलनाडु के अंदर मनाया जाता है। गुड़ी पाड़वा आपके महाराष्ट्र के अंदर मनाया जाता है, ठीक है। तो ये तो नहीं होने के रहे, आंसर आपका फर्स्ट यहाँ पर सही हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये यहाँ पर हमने कर लिए आज की अपनी क्लास को कंप्लीट। अब ईमानदारी से मुझे आप लोग स्कोर बताइए कि आपका स्कोर कितना हुआ है, तीस में से आपका स्कोर कितना हुआ है, ईमानदारी से अपना स्कोर बताइए, ठीक है। और वीडियो को शेयर भी कर दिया करो, अपने दोस्त यार को बता दिया करो, ठीक है, कि भाई सचिन सर से हम पढ़ते हैं उनसे पढ़ लो, ठीक है, वो कर दिया करो। जो बच्चे कोर्स के लिए पूछ रहे थे कि सर कोर्स क्या है, चाहे आपका पेपर फर्स्ट हो पेपर सेकंड हो, आप लोग प्ले स्टोर से SACHIN ACADEMY ऑफिशियल से जाकर इसको ले लेना। सभी सब्जेक्ट के टीचर वो आपको पढ़ाते हुए मिलेंगे। SACHIN ACADEMY ऑफिशियल APPLICATION, इस प्रकार का लोगो आपको दिखेगा, ठीक है। अब बताइए ईमानदारी से आपका कितना स्कोर हुआ है। अब मैं आपके स्कोर को यहाँ पर एक एक करके देख लेता हूँ, ठीक है। हाँ ठीक है भाई, तो नहीं हुआ क्लास परचेज हो जाएगा भैया। आप लोग पता नहीं इसमें जाके SACHIN ACADEMY ऑफिशियल APPLICATION को डाउनलोड करो, ठीक है। डेली पता नहीं कितने बच्चे जो अभी भी मतलब परचेज करते हैं, इसको आप डाउनलोड करो और स्टेप बाय स्टेप इसके अंदर आपके सारे दिए हुए, बड़ा आसान है, ठीक है। अब स्कोर देख लेता हूँ। राकेश के आए हैं तीस में से पच्चीस, निशा के भी तीस में से पच्चीस, समीम के आपके पच्चीस है, सुमेरा के सत्ताईस है, रोहन के अट्ठाईस में से तीस है रोहन के, <laughs> माजी दशरथ के तीस में से बीस है, अरुण तिवारी के दस में से तीस है। अरे गधो सही से तो लिख लो इसे, ठीक है। आ, मोहम्मद मुजफ्फर आलम के चौबीस है, आ, मदन के छब्बीस है, संजू के ती पच्चीस है, वही मतलब पच्चीस में से तीस है, ठीक है। सर नोट्स डाउनलोड नहीं हो रहा है भाई, नोट्स डाउनलोड हो जाएंगे। एप्लीकेशन के अंदर ही आपको फोल्डर मिला हुआ है नोट्स के नाम से, वहाँ डाउनलोड कर लेना। मॉक टेस्ट का अलग फोल्डर में मिला हुआ है, ठीक है। ठीक है, मैं आधी क्लास में आई, पूरी में आया करो भाई, डेली 8 पीएम पूरी क्लास चलती है। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको क्लासेज इसी तरीके से मिलते रहे, और आप लोग जो कमेंट करते हो तो चैनल, चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करो, ठीक है। ठीक है भाई, ठीक है। स्कोर ठीक आ रहा है, मतलब कुछ ही बच्चों का कम है, कोई बात नहीं, पहली क्लास थी, धीरे धीरे करके क्लास बढ़ती जाएगी, हम इसको इंप्रूव करते जाएंगे, ठीक है। देखिए कुछ सब्जेक्ट ऐसे होते हैं जैसे सोशल साइंस हो गया, साइंस हो गया, संस्कृत हो गया, या ईवीएस के अंदर आपका थोड़ा एनसीईआरटी का सेक्शन ज़्यादा है, ठीक है, या मैथमेटिक्स हो गया, खासकर पेपर टू हो गया, तो इनके लिए आप लोग मतलब बैच ले सकते हो, ठीक है, क्योंकि ये चीज़ आपको डिटेल में जब पढ़ोगे कम से कम आपको इनके लिए आपको डेढ़ दो महीना चाहिए होता है, ठीक है। तो वरना तो काफ़ी चीज़ें मैं कराता ही रहता हूँ यूट्यूब पर, और पुराने रिकॉर्ड आपको मेरा पता ही है, ठीक है।
सर ये क्लास हाँ पेपर टू के लिए नहीं है, पेपर वन में आता है ये आपका, ठीक है, क्योंकि बीएड वाले बाहर हो गए ना, ठीक है। सर मेरा मॉक टेस्ट सबमिट नहीं हो रहा। मॉक टेस्ट भाई सबमिट हो जाएगा, सही से सबमिट करा करो। सबमिट होने के बाद आपकी पूरी लिस्ट आ जाएगी, आपका कितना स्कोर हुआ है, कितने क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट करे, कितने ठीक करे, ठीक है। हाँ ठीक है भाई, चलो फ्रेंड्स मिलता हूँ कल आप लोगों से आठ बजे किसी दूसरी क्लास में। आई होप आपको क्लास पसंद आई होगी। तब तक पढ़ते रहना, ध्यान रखना, गुड नाइट, टेक केयर।